Welcome friend, Yukti IAS पर आप सभी लोगों का स्वागत है। आज 16 दिसंबर है तो दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण न्यूज़पेपर में आप लोग के लिए PT, Mains और इंटरव्यू और इन कौन कौन से न्यूज़ को कवर किया गया है, जिसमें यूपीएससी और स्टेट पीसीएस एस्पिरेंट के लिए महत्वपूर्ण न्यूज़ है। साथ ही साथ जितने भी आप लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम फिल करते हैं वो सेंट्रल गवर्नमेंट को या स्टेट गवर्नमेंट के, उससे रिलेटेड PT फैक्ट क्या है उस पर भी हम लोग नज़र डालेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग yukti ias का यूट्यूब चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में महत्वपूर्ण कमेंट सुझाव दे सकते हैं। और जो भी प्रश्न पूछा जाता है PT और मेंस ओरिएंट, उसका आंसर देने का प्रयास कीजिएगा, ताकि जो भी चीज़ें आप लोग के लिए इंटरनल डेवलपमेंट के लिए ज़रूरी है वो किया जा सके। साथ ही साथ yukti ias का ऐप ज़रूर डाउनलोड कीजिएगा। यह ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर और एप्पल स्टोर दोनों जगह उपलब्ध है, तो आप इसका लाभ ले सकते हैं। और ऐप पर जैसे ही आप लोग डाउनलोड कीजिएगा उस पर आपको बहुत से टेस्ट सीरीज़ नज़र आएगा, जहां पर यूपीएससी, स्टेट पीसीएस और जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है वेरी लो प्राइस पर, बहुत लो प्राइस पर आप लोगों को चीज़ें अवेलेबल कराई गई है। टोटल इक्यासी सौ नवासी टेस्ट सीरीज yukti ias पर अप, अप, अपडेटेड है, तो आप लोग इसका लाभ ले सकते हैं। और हर सेगमेंट को एनसीईआरटी हो या तो यूपीएससी टेस्ट सीरीज़ हो, करंट अफेयर सीरीज़ हो, तो आप लोग इसका लाभ लीजिए। और टारगेटेड बैच चल रहा है उसमें भी आप लोग ज्वाइन कर सकते हैं, जो इंटरनल टारगेटेड जो डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़रूरी है। आप लोग का एग्ज़ाम क्लियर करने के लिए कॉन्सेप्ट जो ज़रूरी होता है उस पर हम लोग चर्चा परिचर्चा करते हैं। क्लासेज आपको 5 पीएम और रात को 9 एएम में चलता है, 9 पीएम में चलता है, तो आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। उससे पहले मैं एक बार कलर चेंज कर लूँ। चलिए, तो मैं समझ सकता हूँ आपसे चीज़ें क्या हो रही होंगी, जिसमें आप लोगों को इम्पोर्टेंट टॉपिक सीरीज़ कवर किया जा रहा है और बहुत से लोग जुड़ रहे हैं, तो आप लोग भी जल्द से जल्द जुड़िए। देखिए यहाँ पर एक बहुत ही महत्वपूर्ण युद्धाभ्यास चल रहा है। चीन के हाल हालिया जो घटनाक्रम हुआ है उसी को ध्यान में रखते हुए चीज़ें देखिएगा आप लोग कि कैसे कैसे आपको यह लाभ देगा। आप देखते होंगे कि चीन युद्ध के संदर्भ में, चीन घटनाक्रम के संदर्भ में जो चीज़ें हमारे देश में थी उन्नीस सौ बासठ में, क्या वो स्थिति वर्तमान में भी कायम है? क्या ऐसी स्थिति में हम बैकफुट पर है या फ्रंट फुट पर? मैं लगातार आप लोगों को न्यूज़ कवर किया था। कल भी एक आपको तेरह तारीख को भी न्यूज़ कवर किया, पंद्रह को भी न्यूज़ इस पर कवर हुआ और आज भी। तो देखिए भारत कैसे रिलेट कर रहा है चीज़ों को लेकर, कितना जैसे ही इसने क्या किया, चीन ने गल तवांग घाटी पर कुछ चीज़ें अपडेट उन्होंने किया, थोड़ा सा भी हम लोगों का सीमा रेखा को पार करने की कोशिश की, तो भारतीय सेना ने जो किया, झड़प हुआ, वो तो हुआ ही। साथ में देखिए हम लोग कैसे सीमाओं पर अपने क्षमताओं का प्रदर्शन जैसे ही करते हैं तो सामने वाले को लगता है कि नहीं, ये मनोवैज्ञानिक दबाव आता है। इसी के लिए देखिए अरुणाचल प्रदेश के पूर्ववर्ती इलाकों में गुरुवार के दिन क्या हुआ, बड़ा दो दिनों का बड़ा युद्धाभ्यास का युद्ध जो अभ्यास है उसको किए जाने का प्रोग्राम बनाया गया और ये सब चीज़ें वहाँ पर अपडेट हुई, जिसमें रफाल और सुखोई थर्टी को को यहाँ पर शामिल किया गया। और आप जानते हैं रफाल कहाँ से आ रहा है, इसका छत्तीसवां बेड़ा आ चुका जो छत्तीस राफेल था उसमें। तो चीज़ें देखिएगा सभी, इसको करने का मकसद यही होता है सामने वाले पर मनोवैज्ञानिक दबाव देना, और इसका उद्देश्य कुछ नहीं होता है, सभी देश करते हैं। तो देखिए पहले और अब में अंतर हमारे नीतियों में भी आ रहा है, तो यह बहुत ज़रूरी है भारत जैसे देश में सशक्त देश बनने के लिए। तो ये सब चीज़ें आप लोग को बैकग्राउंड में लेकर चलना है। देखिए छत्तीसवां जो राइफल था, अंतिम राइफल, वो भी हमें प्राप्त हो चुका है इस दरमियान। तो चीज़ें ये सब होगा नीचे के पेज में दिया हुआ है, ठीक ना। तो थोड़ा सा घटनाक्रम भी याद रखिएगा। मई, अप्रैल मई में 2020 में एलएसी पर चीनी सेना जो पूर्वी लद्दाख का था प्रयास करी थी, और 2020 में गलवान की घटना भी हुई थी, खूनी संघर्ष हुआ था। इससे आपको चीज़ें अपडेट हुई। तो मैंने लास्ट क्लास में सारी चीज़ों को कवर किया हो। एक बे, कल एक न्यूज़ बहुत ही महत्वपूर्ण न्यूज़ है जो हमारे रक्षा और स्वदेशी जो प्रौद्योगिकी है उसमें आपको बहुत बड़ा मार्गदर्शक होगा। यह क्यों होगा, इसने यह किया है कि हमने अंतर्द्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल टेक्निक का जो सफल परीक्षण था वो उसमें किए हैं। और ये चीज़ें हैं ना, क्या होता है कि रक्षा प्रौद्योगिकी को है ना अंतर्राष्ट्रीयकरण कर दिया इसने। अब है कि जो भी बैलिस्टिक मिसाइल श्रेणी में हम लोग आते हैं, पहले हम लोग आ रहे थे, पर अब हम क्या करते हैं, एशिया और एशिया और चीन के साथ साथ पूर्वी अफ्रीका जो है हमारे जद में आ गया। मैप आप देख सकते हैं, ये अफ्रीका देश है। फिर आपको यहाँ पर ऐसे आप आइए और उसके बाद इंडिया ऐसे है ना, तो अफ्रीकी देश जो जद में होगा, एशिया पूरा जद में होगा और आधा यूरोप भी जद में आ जाएगा, जो 5000 किलोमीटर रेंज का होगा, तो सारी भूमि सीमा हमारे जद में होगी। तो कहने का अर्थ यह है कि हम है ना अब अंतर्द्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल इंटर कॉन्टिनेंट, एक कॉन्टिनेंट से कहने का मतलब है कि हमारे पास कितने कॉन्टिनेंट, कितने महाद्वीप है, महाद्वीप है आप लोग बताइए। तो जितने भी महाद्वीप हमारे पास है उसमें से एक महाद्वीप से, मान लीजिए भारतीय उपमहाद्वीप एशिया से अगर हम छोड़ रहे हैं दूसरे महाद्वीप में, जैसे अफ्रीका हो गया, अफ्रीका रहा तो इसी को इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल कहा जाता है।
तो एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक पहुंच को जो प्रौद्योगिकी है उसको लाने की जो प्रौद्योगिकी होती है, वहाँ तक पहुँचने की जो प्रौद्योगिकी होती है वो इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल कहा जाता है या अंतर महाद्वीपीय मिसाइल कहा जाता है। इसी तरह मान लीजिए अमेरिका, अमेरिकी महाद्वीप से अगर एशिया में आ रहा है तो वो भी इंटरकॉन्टिनेंटल मिसाइल होगा। अर्थात एक महाद्वीप से दूसरे महाद्वीप तक जाने की जो क्षमता होती है मिसाइलों की, बैलिस्टिक मिसाइलों की, वही अंतर्द्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल कहा जाता है। इसी संदर्भ में देखिए हम लोग कैसे अपडेट हुए हैं। इसमें देखिए विकसित करने दुनिया का हम पांचवा देश बने जिसमें अमेरिका, रूस, फ्रांस और चीन। देखिए हालांकि याद रखिएगा उत्तर कोरिया भी इसमें है, पर उसे हम इस लोग की श्रेणी में इसलिए नहीं रखते हैं क्योंकि उसकी जो क्षमता है, उसके उसके जो जो भी प्रौद्योगिकी उसने डेवलप किया उसे ऑथराइज नहीं कराया गया, इसलिए कि वो है ना किसी भी शर्त को नहीं मानता, अंतर्राष्ट्रीय शर्त को नहीं मानता है, इसलिए उसको हम इस श्रेणी में नहीं लाते। पर उत्तर कोरिया ने भी इंटर बैलिस्टिक मिसाइल अपने टेक्निक को डेवलप किए, वो दस हज़ार किलोमीटर से भी अधिक रेंज वाले इलेक्ट्रिक जो इंटर बैलिस्टिक मिसाइल है उसको डेवलप करने का प्रोग्राम बनाए हुए। तो ध्यान रखिएगा वो अमेरिका के जद तक पहुंचा हुआ है। तो जब कभी भी प्रश्न पूछे तो पांच देशों के नाम अभी लीजिएगा। और जो दक्षिण उत्तर कोरिया है, उत्तर कोरिया है, उत्तर कोरिया रजिस्टर्ड नहीं रहता है, अर्थात जो भी संधि है संधि के अनुसार वो काम नहीं करता, इसलिए उसे मान्यता नहीं दिया जाता, पर उसके पास सारी चीज़ें हैं, समझ गए ना। तो अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन के पास ऐसी मिसाइलें हैं जो एकीकृत परिसर चार चार से हवा से दाग सकता है। जो इसी अन्य खूबियों के तहत देखिए मिसाइल एक बार छोड़ी जाए, छुटी छुटी तो रोकी नहीं जा सकती, अर्थात एक बार छोड़ देने के बाद इसे भूल जाना पड़ता है और यह अपने लक्ष्य को भेद कर ही आएगा। ध्यान रखिए भेद ही देता है। ये प्रौद्योगिकी इसके पास है। और भारत के तर्कस में सबसे लंबी दूरी के प्रहार करने वाली प्रक्षेपास्त्र Agni 5 जो मिसाइल है वो होगा, जो लगभग पाँच हज़ार किलोमीटर तक अपने जद में सारी सीमाओं को लांघेगा। तो ये सब चीज़ें यहाँ पर न्यूज अपडेट है, इसमें हम लोग की नोट्स बात करेंगे, जिसमें से उड़ीसा बालेश्वर स्थित अब्दुल कलाम द्वीप से इसका परीक्षण किया गया। तो ये द्वीप का नाम याद रखिएगा। और मुझे ये बताइए आप लोग क्वेश्चन यहाँ PT फैक्ट के रूप में, जो बालेश्वर स्थित जो द्वीप था पहले इसका नाम क्या था और इसका नाम किस वर्ष अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया, तो ये दो क्वेश्चन यहाँ से बताइएगा। चलिए इसमें देखिए हम लोग को क्या जानना है, जैसे हम लोग चर्चा करेंगे इसमें क्या प्रौद्योगिकी क्या होता है, उसके संदर्भ में क्या और भी चीज़ें अपडेट है, सभी पर हम लोग आज चर्चा करेंगे। जो फुल आपको जी यूपीएससी के जीएस पेपर जो थर्ड है उसमें रक्षा प्रौद्योगिकी और स्वदेशी प्रौद्योगिकी उसके न्यूज़ को कवर करेगा। तो यूपीएससी वाले जीएस पेपर थर्ड में जाएंगे और अपने जो भी स्टेट पीसीएस हैं वो क्या करेंगे, अपने जीएस वाले को पेपर से इस टॉपिक को टैली कराएंगे, उसके बाद न्यूज़ को कवर कर लेंगे। तो चलिए मिसाइल प्रौद्योगिकी क्या है, इस पर हम लोग चर्चा करेंगे। सबसे पहले आज़ादी के पूर्व भारत में कई राज्य अपनी युद्ध तकनीकों के हिस्से के रूप में रॉकेट का प्रयोग करते थे। आज़ादी जो हमारे लोग सत्ता का हस्तांतरण हुआ उससे पूर्व कुछ वर्ष पहले तक कुछ राज्य रजवाड़े जो थे वो इस प्रकार की तकनीक का प्रयोग करते थे, जिसमें आपको आज़ादी के समय याद रखिएगा हमारे पास कोई स्वदेशी मिसाइल क्षमता नहीं थी। तो प्रश्न आपको जो चीज़ें हैं यहाँ पर समझिएगा, उन्नीस सौ सैंतालीस में हमारे पास कोई भी स्वदेशी रक्षा मिसाइल क्षमता नहीं थी। नोट याद रखिएगा, मैसूर के जो शासक थे हैदर अली अठारहवीं शताब्दी में के मध्य अपनी सेना के लोहे के आवरण वाले रॉकेटों का शामिल करते थे, जिसमें उन्हें क्या होता था, ये इनके संदर्भ में कहा जाता है कि इन्हें रक्षा के संदर्भ में रॉकेट यूज़ करने का टेक्निक इनको प्राप्त था। और आप लोग बताइएगा क्वेश्चन में, मैं जो हैदर अली का कार्यकाल क्या था, हैदर अली का कार्यकाल काल था, इनकी राजनीतिक सीमाएं कहाँ तक थी, और हैदर अली के उत्तराधिकारी जो थे टीपू सुल्तान थे ना, टीपू सुल्तान, उनका कार्यकाल क्या था, और इन दोनों से संबंधित कौन-कौन से समझौते किए गए, महत्वपूर्ण समझौते। और टीपू सुल्तान के बारे में आप 100 से 150 शब्द में लिखिएगा टीपू सुल्तान के बारे में उनकी भूमिका, अर्थात भारतीय इतिहास में टीपू सुल्तान की टीपू सुल्तान की क्या भूमिका रही है, वो किस रूप से भारतीय इतिहास में जाने जाते हैं, इसके संदर्भ में 100 से 150 शब्द में आप लोग उत्तर लिखना है। ठीक है, मेंस ओरिएंट आप इसे टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर सकते हैं। और टेलीग्राम चैनल से जुड़ने जो अभी तक नहीं जानते, टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन दोनों जगह दिया रहता है। साथ ही साथ यू टेलीग्राम चैनल पर जाकर युक्ति टाइप कीजिएगा ना तो हमें वहाँ पाइएगा, आप लोग वहाँ से टैली हो जाइए, ज्वाइन हो जाइएगा और इस आंसर को फॉर्मेट को वहाँ सेंड कीजिएगा। तो दो तीन प्रश्न आपको ऐसे ही कवर करना है। तो अब हम लोग आगे बढ़ेंगे। वर्ष उन्नीस सौ अंठावन में सरकार द्वारा स्पेशल वेपन डेवलपमेंट टीम अर्थात जिसे एस डब्ल्यू डी टी याद रखिएगा, एस डब्ल्यू डी टी इसे नाम दिया गया था, स्पेशल वेपन डेवलपमेंट टीम गठित की गई थी, जिसका विस्तार कर इसे रक्षा अनुसंधान और विकास प्रयोगशाला, याद रखिएगा डी आर डी एल का के नाम से जाना गया, उसे परिवर्तित किया गया। वर्ष उन्नीस सौ बासठ में दिल्ली से हैदराबाद इसे स्थानांतरित कर दिया। याद रखिएगा पहले दिल्ली में हुआ करता था, उसके बाद हैदराबाद गया। हैदराबाद हैदराबाद किस राज्य से संबंधित है ये बताइएगा, और यह जो इसका महत्वपूर्ण योगदान किस रूप से जानते हैं हम लोग हैं, आप लोग आज़ादी के बाद आप लोग इसको भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है, यहाँ पर बहुत से रिलेटेड चीज़ों को कवर किया जाता है, तो इसलिए इसे हैदराबाद के संदर्भ में कुछ जानकारी आपको होनी चाहिए। वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में के मध्य दूरी, जो मध्यम दूरी से सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल विकास विकास के लिए प्रोजेक्ट डेविल, याद रखिएगा प्रोजेक्ट।
डेविल याद रखिएगा, यह आपसे प्रश्न में पूछ सकता है। जब भी इस सब की चर्चा होगी ना, हम लोग मिसाइल की चर्चा करेंगे तो सबसे पहले प्रोजेक्ट डेविल चलाया गया था वर्ष उन्नीस सौ बहत्तर में, जिसमें मध्यम दूरी के सतह से सतह मार करने वाली मिसाइल प्रौद्योगिकियों की क्षमता डेवलप हम लोग करेंगे, इसके लिए प्रोजेक्ट डेविल स्टार्ट किया गया था। याद रखिएगा, जब भी मिसाइल प्रौद्योगिकी की बात होगी सबसे पहले इसी की बात की जाएगी, तो इसको याद रखिएगा आप लोग प्रोजेक्ट डेविल के संदर्भ में। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, वन सेकेंड, हाँ, अब उसके बाद वर्ष उन्नीस सौ बेरासी में देखते हैं हम लोग क्या होता है। बेरासी में आपको D R D R D L द्वारा एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम अर्थात integrated guided missile development programme, जिसे I G M D G D P कहते हैं हम लोग। इसके बारे में हम लोग पहले भी क्लास में चर्चा कर चुके हैं, फिर भी आज मैं चर्चा करूंगा क्योंकि सारी चीज़ों को यहाँ पर कंक्लूड कर दूंगा ताकि आने वाले एग्जाम में आप लोग किसी प्रकार का दिक्कत ना हो, समस्या ना हो। तो इसके तहत क्या किया गया, मिसाइल प्रौद्योगिकियों के कार्य किया गया। तो आप लोगों को ध्यान रखना है, पहले उन्नीस सौ बहत्तर में आपको क्या आता है, डेविल आता है, प्रोजेक्ट डेविल आता है। बेरासी में क्या होता है, आपको integrated guided missile development programme आ जाता है और ये ही सबसे बड़ा मार्ग प्रदर्शित प्रदर्शित कर देता है इंटीग्रेटेड जो मिसाइलें होती है, टारगेटेड मिसाइलें होती है, उसके डेवलपमेंट प्रोग्राम को। तो भारत वास्तविक रूप से जब देखिएगा स्वदेशी निर्माण प्रणाली में डेवलप हुआ तो वर्ष उन्नीस सौ बेरासी के संदर्भ में आपको आगे बढ़ता है। तो ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है बैकग्राउंड में सभी चीज़ों को। साथ ही देखिए एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम जो है वो पहले भी मैंने आप लोग को बताया था कि डॉक्टर अब्दुल कलाम जो थे उनके द्वारा विचार था। तो आप लोग दो तीन चीज़ अब्दुल कलाम जी के बारे में बताइए। इनके बुक के नाम, बुक जो इनके द्वारा लिखी गई है विजन ट्वेंटी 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 ट्वेंटी, उसका प्रकाशन किस वर्ष हुआ था। दूसरा, इन्हें भारत रत्न दिया गया है या नहीं, इस दिया गया है तो कब दिया गया है और नहीं दिया गया तो क्यों नहीं दिया गया, इसका भी प्रश्न आप लोग लिख के भेजिएगा। तीसरा कि इन्होंने परमाणु परीक्षण में भाग लिया था ना, परमाणु परीक्षण में भाग लिया था, तो परमाणु परीक्षण में वो जो हुआ था उस वर्ष उस परीक्षण का नाम क्या था, उस परमाणु परीक्षण का नाम क्या था। उसके साथ ही साथ राष्ट्रपति का कार्यकाल इनका क्या रहा है और इनके इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में इन्होंने कौन-कौन से मिसाइल को है ना डेवलप किया है, मिसाइल टेक्निक को डेवलप किया है, इनके बारे में आप लोग बताइएगा। पाँच छः जो क्वेश्चन यहाँ से किए गए हैं, देखिए यही सब प्रश्न आपको करते चलना है, इसी के सब पार्ट से प्रश्न आते हैं, तो आप लोग इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं है। कंप्लीट बूस्टर प्लान है यह, आप लोग को दैनिक जागरण न्यूज एनालिसिस सभी चीज़ों डायग्राम को ये कवर करता है। इसका उद्देश्य क्या है, प्रौद्योगिकी क्षेत्र में आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, किसका, एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम जो है।
इसका। भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरासी में अनुमोदित किया गया और मार्च 2012 में पूरा किया गया है यह कॉन्सेप्ट। उसके साथ ही मैंने आप लोगों को पांच मिसाइल कार्यक्रम बताया था, जिसमें पटना आप लोगों को बताया था, P A T N A Patna एक बताया था, और आप लोग बताइएगा पटना का क्या फुल फॉर्म मैंने बताया था। तो चलिए आप लोग कब तक कमेंट में बता दीजिएगा। तो पृथ्वी, पी से क्या होगा, पी से पृथ्वी है ना, फिर उसके बाद ए से अग्नि, फिर टी से त्रिशूल, एन से नाग और ए से क्या है, आकाश, यही ना है। तो ये आप लोग को याद रखना है, यही भारत का इंटीग्रेटेड टारगेट मिसाइल जो है सिस्टम है डेवलप कर रहा है और लगातार इसी पर आपको चर्चा होगी, यहीं से प्रश्न आपको बार बार पूछेगा। तो पृथ्वी क्या है, सतह से सतह मार करने वाले सक्षम कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। पृथ्वी की अगर बात की जाएगी तो अग्नि क्या है, सतह से सतह मार करने वाली मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है, अर्थात वन टू थ्री फोर है ना। अगला जनरेशन छः आएगा कुछ वर्षों में ही, इस पर भी काम प्रगति पर है, तो ध्यान रखिएगा अगला मिशन जो होगा अग्नि छः होगा। और ध्यान रखिएगा यह क्या है, मध्यम दूरी की है, अग्नि से सतह सक्षम मध्यम दूरी की है, बृहद दूरी की नहीं है। अगर बृहद दूरी की आएगी तो उसकी रेंज दस हज़ार प्लस होता है, ध्यान रखिएगा। तो ये मध्यम दूरी की है, इंटीग्रेटेड मिसाइलेज है। उसके बाद आप लोगों को त्रिशूल आएगा जो सतह से आकाश में मार कर सकने वाले सक्षम कम दूरी की मिसाइल है। यहाँ पर दूरी का जो मिसाइल की जो प्रकृति है ना, याद रखिएगा। जैसे अग्नि पृथ्वी क्या है, कम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है, ठीक है। अग्नि क्या है, अग्नि आपको मध्यम दूरी की बैलिस्टिक मिसाइल है। तो दोनों में अंतर आप लोग देख लीजिएगा, नहीं तो फंसिएगा मत। त्रिशूल है कम दूरी की मिसाइल है, आपको सतह से आकाश में मार करने वाली। इसी तरह नाग क्या है, नाग आपको तीसरी पीढ़ी की टैंक भेदी रोध है, और इससे प्रश्न बीपीएससी ने पूछा है, बीपीएससी ने पूछा यहाँ से नाग क्या है, टैंक भेदी परीक्षण करता है यह। साथ ही साथ आकाश क्या है, सतह से आकाश पर मार करने सक्षम दूरी की मध्यम दूरी की मिसाइल टेक्निक है यह आकाश। और उस पर हम लोग विस्तृत कभी फिर चर्चा करेंगे, अभी जो चीज़ें इंपॉर्टेंट उस पर हम लोग चर्चा करेंगे, ठीक है। भारत के पास उपलब्ध मिसाइल प्रकार क्या है, इसे याद रखिएगा, यहीं से चीज़ें हैं ना आपको सारा कवर हो जाएगा। जैसे सरफेस लॉन्च सिस्टम क्या हमारे पास है, उसमें कौन कौन सा वर्गीकृत किया जाता है, ए बी सी डी में क्या क्या आता है उसे हम लोग देखेंगे। तो सबसे पहले सरफेस लॉन्च सिस्टम, अर्थात हम भूमि पर रख के जो सरफेस से हम लॉन्च करते हैं उसमें कौन कौन सी चीज़ें आती हैं। तो सबसे पहले एंटी गाइडेड मिसाइल नाग आएगा, सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल आकाश आएगा। तो जो भी नाग और आकाश श्रेणी का होगा क्या होगा, सरफेस से अर्थात भूमि के सतह से इसे छोड़ा जाएगा। मीडियम रेंज सेम नाम से एक मिसाइल होगा जिसमें नौसेना के लिए M R S M system उत्पादन पूरा हो गया है और नौसेना द्वारा ऑर्डर दिया जा रहा है। एक मीडियम रेंज सेम है जो आपको नौसेना द्वारा इसे यूज किया जाए। शॉर्ट रेंज सेम है जो नौसेना के लिए इसका पहला परीक्षण सफलतापूर्वक किया गया है। तो ये आपको याद रखना सरफेस लॉन्च सिस्टम है, अर्थात किसी सरफेस पर रख कर है ना इसे छोड़ा जा सकता है, याद रखिएगा। वो सरफेस भूमि भी हो सकता है, आपको नौसेना के जहाज भी हो सकता है। तो इस पर सरफेस लॉन्च सिस्टम डेवलप किया गया है। साथ ही साथ सेवरल एयर लॉन्च सिस्टम, जिसमें हवा से हवा में मार करने वाला अस्त्र शामिल होता है, हवा से ज़मीन में मार करने, जैसे रुद्रम ब्रह्मोस मिसाइल जो होता है, सेवरल एयर लॉन्च सिस्टम का जो सरफेस के बर सरफेस ये है ना, उसके सेवरल चल के मिसाइलें गाइडेड किया जाता है। तो आप प्रौद्योगिकी देते होंगे। इसी के साथ साथ हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी भी आप लोग सुनते होंगे। और आप लोग बताइएगा हाइपरसोनिक कहने का अर्थ क्या होता है। मैंने पहले भी आप लोग से प्रश्न इससे पूछा है। तो हाइपरसोनिक अगर हम किसी वस्तु को या किसी वस्तु के संदर्भ में जोड़ते हैं, मान लीजिए अग्नि हाइपरसोनिक अगर हम पहले जोड़ देते हैं, हाइपरसोनिक इंटीग्रेटेड मिसाइल अग्नि मान लीजिए इसे हम जोड़ देंगे, तो इस हाइपरसोनिक का अर्थ हम किस संदर्भ में समझेंगे। अब मैंने आप लोग को पहले भी इसके बारे में बताया है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में इसका अर्थ बता दीजिएगा, तो मैं वेट करूंगा आंसर आने तक का। और सभी लोग आंसर लिखिए, आप लोग कभी-कभी ढिलाई कर देते हैं, ये ठीक नहीं है। रेगुलर आप लोगों को स्टडी करना है, रेगुलर चीज़ों को कवर करना है और रेगुलर इसके बारे में कुछ ना कुछ आप लोग को जानकारी इकट्ठा करना है। अब बहुत सी चीज़ें आपको भी सर्च करने की ज़रूरत है गूगल से, ठीक ना। अब मान लीजिए हाइपरसोनिक चीज़ें हैं, अब इस पर मैं डीपली जाऊंगा तो चीज़ें अब टॉपिक से टू द पॉइंट से हटकर मैं कहीं और चला जाऊंगा, इसलिए ये सब पहले ही मैं कभी ना कभी चर्चा किया हूँ। तो उसे आप लोग अगर नहीं जिनको पता है क्या करना है, गूगल पे एक बार सर्च कर लेना हाइपरसोनिक का अर्थ क्या होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे, इस तकनीक के माध्यम से संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, चीन के बाद भारत दुनिया का चौथा देश है जो हाइपरसोनिक प्रौद्योगिकी को डेवलप किए हुए है। जिसमें आपको ये देखना है कि रक्षा अनुसंधान विकास संगठन है जो सितंबर 2020 में एक हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी जो टर्मिनेटेड व्हीकल जिसे एच एस टी डी भी कहा जाता है की सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। इसमें अपने हाइपरसोनिक एयर ब्रीदिंग इसमें जो स्क्रैम जेट तकनीक प्रदर्शन किया था। इसका मतलब यह होता है कि जो मिसाइल जा रहा है ना, उसको जलाने, उसके ईंधन को जलाने के लिए एयर चाहिए ना, एयर चाहिए। तो पहले क्या होता था, मिसाइल में उस टेक्निक को डेवलप किया जाता है कि उस मिसाइल, अपने मिसाइल जो गाइडेड मिसाइल होगी वो अपने ईंधन को जलाने के लिए उसके अंदर के वायु को है ना, उससे काम करेगी। एक सिस्टम होता था। पर अब क्या हो गया, ब्रीदिंग वाला सिस्टम जब से आ गया है तो मान लीजिए मिसाइल जा रहा है तो एयर से है ना, अपने वातावरण से वा, वातावरण से ही एयर को एब्जॉर्ब करता है। इसमें ऐसा टेक्निक डेवलप होता है कि हवा अपने आसपास के हवाओं को इकट्ठा करके इस आपको फिर उसके बाद अपने ईंधन को जलाएगा, उसके बाद इसके प्रणोदक डेवलप होगा और ये मिसाइल आगे बढ़ेगी। तो ये जो टेक्निक है ना कुछ खास देशों के पास, जिसमें आपको रूस, चीन, अमेरिका ही आता है श्रेणी में, तो ध्यान रखिएगा, ये सब चीज़ें आपको याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। <clears throat> और नहीं तो देखिए ये सब है ना टेक्निक, क्या करना है आप लोगों को, एयर ब्रीदिंग स्मोक आपको डीआरडीओ के साइट पर जाना है और वहाँ पर ये टाइप करना है और एयर जो ब्रीदिंग स्मोक जेट तकनीक है उसको लिखना वहाँ पर है और सर्च करना है। ये नहीं तो एयर ब्रीदिंग स्मोक डीआरडीओ लिखिएगा। देखिए ऑथेंटिक साइट से चीज़ों को कवर कीजिएगा, ऐसा नहीं कि कोई कोचिंग संस्थान के चीज़ों को ले लीजिएगा उसके बाद चीज़ों को समझिएगा। जब भी डीआरडीओ या इस प्रकार की संस्थाएं जब इस प्रकार के टेक्निक को डेवलप करती हैं, उन सभी चीज़ों को वो डिफाइन करती है, हाँ उसके क्या आस्पेक्ट है, उसका प्रौद्योगिकी का प्रयोग क्यों हो रहा है, साथ ही साथ वो हमारे लिए आवश्यक क्यों है, ये जरूर बताएगा। तो और ऑथेंटिक साइट से देखिए तो बेनिफिट ये होगा ना, आपके तथ्यों में ऑथेंसिटी रहेगी, तो इसलिए आप डीआरडीओ के चीज़ों को कवर कीजिएगा। मिसाइलों की अग्नि श्रेणी याद रखिएगा, अग्नि श्रेणी क्या क्या है, तो अग्नि श्रेणी जो अभी लॉन्च किया गया 5, उसी के अग्नि श्रेणी के मिसाइल भारत में प्रक्षेपण क्षमता मुख्य आधार पर इन्हें पृथ्वी पर कम दूरी के बैलिस्टिक मिसाइल, पनडुब्बी से लॉन्च किए गए बैलिस्टिक मिसाइल और लड़ाकू विमान भी शामिल है। अर्थात हम पृथ्वी के सरफेस से, आपको पनडुब्बी के सरफेस से और लड़ाकू विमान के सरफेस से भी हम इसे लॉन्च कर सकते हैं, अग्नि श्रेणी के सभी जो रॉकेट होंगे उनको। चलिए अब इसके साथ ही साथ <clears throat> देखिए 5000 किलोमीटर के अधिक रेंज वाली एक अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल Agni 5 के कई परीक्षण किया गया था, जिसे इसे शामिल किए जाने के लिए मान्य था। अर्थात एक एक चरण में नहीं होता ये सब, दो तीन चार चार चरणों पांच चरणों का यह श्रेणी है, जिसमें हम लोग ने कई बार इसका परीक्षण किया है जो सफल रहा है। अंतिम जो परीक्षण है वो सफल हो चुका है। अब ये जाके आगे है ना हमारे सेनाओं में शामिल हो जाएगा। और इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल है, इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल तो याद रखिएगा 5000 किलोमीटर की दूरी को इंटर कॉन्टिनेंटल मिसाइल की श्रेणी में हम लोग रखते हैं। अग्नि पी का भी सफल परीक्षण आपको 2021 में किया गया, ध्यान रखिएगा। Agni 5 बैलिस्टिक मिसाइल की उत्पत्ति एकीकृत निर्देशित मिसाइल विकास कार्यक्रम जो इंटर गाइडेड मिसाइल जो डेवलपमेंट प्रोग्राम है उन्नीस सौ बेरासी का, उसके से हुई है, उसी के तहत हुई है। तो मैंने आगे चर्चा भी किया हूँ उसके बारे में, जिसका नेतृत्व डीआरडीओ के प्रमुख जो थे पूर्व भारतीय डॉक्टर अब्दुल कलाम के द्वारा 1980 के दशक से शुरुआत की गई थी। ये Agni 5 श्रेणी के बारे में कुछ बातें, इसको जरूर जानिएगा। अब नेक्स्ट है इसके रेंज के संदर्भ में हम लोग बात करेंगे। जैसे अग्नि 1 का रेंज क्या था, 700 से 800 किलोमीटर, ध्यान रखिएगा 700 से 800 सीधा यह करता था, कम से कम रहता था। अग्नि 2 2000 रेंज से अधिक रहता था इसका। अग्नि 3 2500 से लेकर 3000 रेंज तक रहता था। और अग्नि 4 इसका 3500 किलोमीटर से अधिक रहता था। रोड मोबाइल लॉन्चर से फायर किया जा सकता था। आपको प्रश्न यहाँ से कर सकता है कि किस अग्नि रेंज के मिसाइल को हम लोग रोड मोबाइल लॉन्चर, अर्थात हम किसी गाड़ी पर ले जाके उसे किसी रोड या किसी ऐसे स्थल पर, दुर्गम स्थल से इसे लॉन्च कर सकते हैं। जैसे देखते हैं ना आप, कोई ट्रक है, उस पर ट्रक है, है ना, इस ट्रक पर लॉन्च किया जाता था, यहाँ से आपको भेजा जा सकता था। इसे आप लोग याद रखिएगा, अग्नि फोर मिसाइल टेक्निक यहाँ से डेवलप हुआ है। साथ ही Agni 5, ये अग्नि श्रृंखला की सबसे लंबी एक अंतर्द्वीपीय मिसाइल टेक्निक है और इसका रेंज कितना है, पाँच हज़ार किलोमीटर से अधिक है। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। तो उम्मीद करता हूँ जितनी भी मिसाइल टेक्निक हो आप लोग, या तो आई जी एम डी जो टेक्निक है, एकीकृत प्रणाली है उसके बारे में, या तो आपको प्रौद्योगिकी है किस रूप से डेवलप हुआ है, साथ ही साथ जो एकीकृत निर्देशित मिसाइल कार्यक्रम है उसके बारे में, Agni 5 पटना जो कॉन्सेप्ट है, पांच मिसाइल जो है उसके कॉन्सेप्ट में जो लक्ष्य निर्धारित किया है भारत सरकार ने किया था उसके बारे में, या तो जो भी टेक्निक डेवलप हो रहा है धीरे धीरे उसके बारे में आप लोग को न्यूज़ कवर होता चल रहा है। तो ये आप लोग मिला लीजिएगा अपने यूपीएससी जीएस पेपर थर्ड से, वहाँ पर ये टॉपिक कवर हो जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ Agni 5 के बारे में जो भी चीज़ें हैं आप लोग अपडेट हो गए होंगे। चलिए इसी के साथ देखिए हुआ क्या है, शरण देने वाले को उपदेश नहीं देना है, ऐसा बोला गया। ओसामा को शरण देने वाले देश हमें उपदेश नहीं दे, अर्थात भारत को उपदेश नहीं दे और उन देशों को उपदेश नहीं दे जो इस प्रकार की घटनाओं को अंजाम देते हैं। देखिए हुआ क्या है घटनाक्रम, संयुक्त राष्ट्र परिषद में जो है सुरक्षा परिषद में बुधवार को तरफ से बुलाई गई, आतंक भारत की तरफ से बुलाई गई है यह बैठक, जिसमें विशेष बैठक में पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो भी पहुंचे थे, ठीक है। और भारत ने असहज करने के लिए, लेकिन उनका दाव उल्टा पड़ गया, अर्थात इसलिए ये आए थे कि कुछ स्थितियां हम कश्मीर के राग पर अलाप सके। इनका यही मुद्दा था ना, बिलावल भुट्टो गया, पाकिस्तान का यही रहता है कि जब भी आएगा किसी मंच पर वो सबसे पहले राग के आला-, आलापेगा कश्मीर मुद्दा का। कश्मीर का भविष्य क्या होगा आने वाले समय में उसमें निर्धारित हो जाएगा, पर वो हमेशा इन सब चीज़ों को कवर करता है। देखिए होगा क्या, यहाँ पर अस्थायी सदस्यता भारत के दावेदारी पर इसने क्या कर दिया, गलती कर दिया, दंज कस दिया जो विदेश मंत्री है पाकिस्तान के उन्होंने। तो, तो हमारे एस जयशंकर यूरोपियन कंट्री को तो अभी छोड़ ही नहीं रहे हैं, उनको बेपाक जो बेबाक जो जवाब हाजिरी है उनको तो छोड़ ही नहीं रहे हैं, हर मुद्दे पर उनको उसकी वास्तविकता समझा रहे हैं। तो पाकिस्तान जैसे देश के विदेश मंत्री को क्या छोड़ सकते थे, सोच के देखिएगा। और यही बोला जाता है किसी विदेश नीति के संदर्भ में चीज़ों को कि अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं, साथ ही साथ आप रिसर्च नहीं कर रहे, आर एन डी नहीं कर रहे हैं और हमें किस मंच पर कैसे कब बोलना है अगर ये नहीं सीखते हैं तो आपकी विदेश नीति सवालिया निशान हो जाती है। आप जब देख रहे हैं यूरोप कि एस जयशंकर अपने फुल फॉर्म में चल रहे हैं और वो यूरोपियन कंट्री को आड़े हाथ हर मुद्दे पर ले रहे हैं कि उनकी वास्तविकता समझाते हैं, या तो वो जलवायु परिवर्तन का मामला हो, विदेश नीति के मामला हो, या तो फिर उसकी जवाबदेहिता के संदर्भ में मामला हो, सभी मामलों में जयशंकर ने यूरोपियन कंट्री को ये दो टूक बातें कही हैं उनकी जवाबदेहिता तय करने के लिए। तो फिर पाकिस्तान के विदेश नीतियों को समझना चाहिए, विदेशी निर्देशकों को समझना चाहिए कि अभी इनसे बच कर हम लोग चले ना। इन्होंने तो कुछ कुछ गलतियां की होंगी ना, आपने तो बहुत सी ऐसी गलतियां कर दी है जो भारत उसको पसंद नहीं है। भारत सबसे जो शांति प्रिय देश स्वयं को स्थापित किए हुए और आज से नहीं अनादिकाल से, उस देश पर आपने लगातार अटैक किया है। तो देखिए भारत क्या करेगा, आपको किसी भी रास्ते से लंगा करके छोड़ेगा। ध्यान रखिएगा, जो भी देश पाकिस्तान के चीज़ें हैं वो अगर जानते हैं तो आपको लंगा करके छोड़ेगा इंडिया। तो ये चीज़ याद रखिएगा। अभी फ़िलहाल कुछ वर्षों तक तो आप आराम से चुपचाप बैठिए और चीज़ों को सीखिए कि कैसे विदेश नीति को डेवलप किया जाता है, विदेश नीति में हम कैसे चीज़ों को रेडिएट करते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट, आपकी आंतरिक समस्याओं से कहीं ज़्यादा आपकी जवाबदेहिता तय होती है विश्व के प्रति। तो विश्व के प्रति समस्याओं को सुलझाने के लिए क्या करना होगा, आपको पहले आंतरिक समस्याओं को सुलझाइए। तो आंतरिक समस्या सुलझे सुलझाइएगा ना तो उसमें बहुत से पार्ट आते हैं और वो पार्ट कहाँ जाएगा, विश्व के समुदाय को उससे लाभ होगा। तो सबसे पहले जो पाकिस्तान के विदेश मंत्री हैं जो आके मंचों पर इस प्रकार के राग अलापते हैं दूसरे देश के द्वारा, दूसरे देश के बिहाफ में, तो ध्यान रखिएगा आपको क्या करना है कि सबसे पहले स्वयं के बारे में सोचना है कि हम मेरे गिरबान कितने गंदा है और इसे लोग जो पकड़ रहा है वो किस रूप से हम दूसरे गिरबान पर हाथ डाल रहे हैं, उससे पहले मेरा चेहरा मेरा गिरबान कैसा है उसको हम नज़र डाल रहे हैं। ये सब चीज़ें याद रखना आपको। आपको पता ही होगा ओसामा बिन लादेन के बारे में किसी किन कोई भी जो मुझे सुन रहे हैं, ऐसा नहीं कोई व्यक्ति होगा जिसे ओसामा बिन लादेन के बारे में नहीं पता होगा। तो इसने क्या किया था, अमेरिकी हमला किया था नौ ग्यारह, मुंबई हमला ग्यारह हमला में जो चीज़ें थी पाकिस्तान के एबटाबाद में इसे शरण दिए हुए था। और जब वो पकड़ा गया था ना अमेरिका के द्वारा, तो पाकिस्तान का है ना पूरा पूरा जो काला चिट्ठा था वो खुल गया था। इस्लामाबाद के एबटाबाद में यह 2011 में पकड़ा गया था। तो उसी में देखते हैं कि आपको इनके द्वारा बोला गया, एस जयशंकर जी के द्वारा, आपने क्या किया, उन्नीस नौ ग्यारह किया, छब्बीस ग्यारह किया, भारतीय संसद पर हमला किया, और आप आके इस मंच पर यह बोल रहे हैं कि आतंकवाद को रोकना है, आतंकवाद के संदर्भ में भारत की नीतियों के संदर्भ में प्रश्न चिन्ह करना या तो भारत को अस्थायी सदस्यता के संदर्भ में दंश कसना है, तो ठीक है कर लीजिए, कोई बात नहीं है, फिर हम लंगा करेंगे आपको। तो इसी आधार पर लंगा किया जाता है। और ध्यान रखिएगा, जो ग्लोबल काउंटर टेररिज्म अप्रोच जो है, tourism terrorism sorry terrorism approach challenge and the forward की अध्यक्षता करते हुए एस जयशंकर ने चीन और उसके सहयोगी पाकिस्तान को परोक्ष निशाना साधते हुए कहा कि आतंकवाद का समकालीन केंद्र अभी भी सक्रिय है। समकालीन केंद्र कहने का अर्थ यह कि जो भी इसके बिहाफ में काम हो रहा है अभी भी जिंदा है। हम लोग इसे जब तक पूर्णतः समाप्त नहीं कर देंगे ना, समस्याएं ऐसे ही होगा। और देखिए इस पर आपको इस पर समर्थन विभिन्न देशों का प्राप्त हुआ है। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पर जो महासचिव हैं एंटोनियो गुटेरेस से, वो है ना साथ में इंडिया के साथ में, साथ ही साथ भारत की जो अस्थायी सदस्यता के संदर्भ में दावेदारी उनके बारे में जो अध्यक्ष हैं महासभा के, देखिए यहाँ पर महासभा अध्यक्ष जो है उनके द्वारा भी आपको चीज़ें बताई गई है, समझाई गई है कि नहीं सही है जो दावे। तो देखिए आने वाले समय में इंडिया है ना उस और बढ़ रहा है कि क्या होगा कि इसको अस्थायी सदस्यता मिलेगा। अब ये देखना है कि अस्थायी सदस्यता से कितने दिनों कितने दिनों के बाद, कितने वर्षों के बाद या कितने दशकों के बाद प्राप्त होता है। पर ध्यान रखिएगा आप लोग, अस्थायी सदस्य बनने के रास्ते पर है ना भारत है। अब वो कितने जल्दी प्राप्त होता इसके विदेश नीति के संदर्भ में ही स्पष्ट होगा इसकी कूटनीति किस रूप से कार्य कर रही है। भारत की कूटनीति विभिन्न मुद्दों पर भारत किस तरह जवाबदेह बन रहा है, ये इंपॉर्टेंट पार्ट होगा। और ये कितने लॉबियों को क्रिएट कर सकेगा। अंतर्राष्ट्रीय लॉबी के बारे में चर्चा किया था ना कि समर्थन कैसे प्राप्त करना है और कैसे अगर ब्राजील मान लीजिए ब्राज़ील भी आपको दो ही, ब्राज़ील जो पी फाइव देश है उसमें क्या बोलता है, ब्राज़ील, भारत, जापान, जापान और जर्मनी, जर्मनी को ये चारों राष्ट्र को है ना सदस्यता देने की बात होती है। तो जिसमें दो, दो राष्ट्र ही उभर कर सामने आ रहे हैं जिसे सदस्यता मिलना चाहिए। जो वोटिंग सिस्टम है ना उसमें बात विचार हो रहा है, इस पर मैं कभी चर्चा करूंगा इस थ्योरी के बारे में। तो ब्राज़ील और भारत ही अभी प्रबल दावेदार हैं, जो जो पी फाइव देश है जो जिसे संपन्नता प्राप्त है, संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में वीटो का जिसे अधिकार प्राप्त है, उसमें ब्राज़ील और भारत को। अब मान लीजिए इन दोनों देशों में भारत ने ब्राज़ील से कुछ लॉबी क्रिएट कर ली, ब्राज़ील को मना लिया कि आप अभी वेट करो, हमको पहले शामिल करवा दो, फिर बाद में आपका भी हम लोग चीज़ें देखेंगे। और ब्राज़ीली और भारतीय हित बहुत साझा हित चल रहा है, अगर ये करने में कामयाब हो गया भारत तो आसानी से है ना, आसानी से भारत अस्थायी सदस्य बन जाएगा। या तो या तो चीज़ें ऐसी भी हो सकती हैं, विश्व मंच दोनों को एक साथ शामिल करवाने के लिए लॉबी क्रिएट कर सकता है। तो ये सब चीज़ें अपडेट हो रही हैं, आने वाले समय में हम लोग इसको देखेंगे। तो इस पर जो है ना पी फाइव देशों का और प्लस जो Bharat Brazil Japan Germany concept जो है, इस पर हम लोग कभी विशेष चर्चा करेंगे। वेट एंड वॉच करते उससे संबंधित न्यूज आने का, तो उस दिन हम लोग कवर करेंगे। अभी फिलहाल देखिएगा कि जो बैठक हुई संयुक्त राष्ट्र में वो भारत के द्वारा बुलाई गई थी, तो उस पर आप लोग को नज़र रखना है। देखिए एक चीज़ और, मैंने कल भी इस पर न्यूज़ कवर किया था, वहाँ पर बोला था कि बिहार में जहरीली शराब पीने से अब तक बावन लोगों की मौत हुई। सीएम बोले जो पिएगा वह मरेगा, ठीक है, इनका कहना यह है। तो इसके संदर्भ में एक न्यूज़ और नीचे है, मैं उसको पहले लेकर आता हूँ। वन सेकेंड होल्ड कीजिएगा, कहाँ चला गया न्यूज़ वो, वेट कीजिएगा जस्ट। मसरक थाने में जब्त स्प्रिट से गायब कर गई बनाई गई थी जहरीली शराब, इसका उत्तरदायी कौन लेगा? सीएम लेंगे? जो बातें बोल रहे हैं, जो पिएगा वो मरेगा। ये मसरक थाने से जब्त स्प्रिट से ही बनाया गया था शराब, और इस पर जो चीज़ें हुई हैं, घटनाक्रम हुआ है। तो मैंने कल क्या बताया था आप लोग को याद होगा, प्रशासनिक अक्षमता और प्रशासनिक भागीदारी के बिना कोई चीज़ सिस्टम में नहीं चल सकता, ध्यान रखिएगा। अगर स्प्रिट शराब बन रहा है तो इसके पीछे कुछ न कुछ आपको प्रशासनिक तौर पर चीज़ें डिसबैच हुई होंगी, लूप होल क्रिएट हुआ होगा, तो ही जाके ये सिस्टम में डेवलप हो। ये कौन नहीं जान रहा है कि बिहार में शराब चोरी छिपे मिल रही, पर ध्यान रखिएगा अहंकारी व्यक्ति का यही सबसे बड़ा उदाहरण होता है कि चीज़ों को समझना, को समझने की कोशिश नहीं करता। देखिए नीतीश जी ने शराबबंदी लाया ना, वो बहुत अच्छा कदम था, पर शराबबंदी की लागू नीति बहुत ही, उसकी नीतियाँ जो थी ना, वो कुरीति से भरा पड़ा है। पहले हम सिस्टम में पहले सुधार लाने की बात करें, तब जाकर ये सब ऑटोमेटिक बंद हो। मान लीजिए शराबबंदी को हम बंद करने हैं, पूर्णतः शराबबंदी को लिए उन्होंने रोड मैप क्या तैयार किया है, ऐसा कोई पब्लिक डोमेन में है कि रोड मैप क्या क्या तैयार होगा, किस रोड मैप पर हम लोग काम करेंगे। अब मान लीजिए ऑर्डर आता है, सीएम के हाउस से ऑर्डर आता है और विभिन्न मंत्रालय विभिन्न विभागों को जाता है और यहाँ तक एसआई को जाता है। समझ सकते हैं कि आवश्यकता पड़ता है तो कभी शिक्षक को लगाया जाता है शराब के लोगों के माफियाओं को पहचान के लिए। तो बताइए हम किसी रोड मैप पर चल रहे, एक स्पेशल टास्क फोर्स गठित किए हैं कि नहीं? हमको अगर इतने व्यापक तौर पर बिहार के क्षेत्रों से शराब बंद करना है, शराब बंद करना है ना, तो हम क्या ऐसे टास्क फोर्स के तहत काम कर रहे हैं जो इंटीग्रेटेड इसी पर काम कर रहा होगा? अब पुलिस प्रशासन को आप काम दिए हुए हैं, पुलिस प्रशासन को कानून व्यवस्था भी संभालना है, कानून व्यवस्था में बहुत से पार्ट आ जाते हैं, तो क्या कानून व्यवस्था संभालेगी या पुलिस केवल चीज़ों को, शराब को पकड़ेगी। इसके लिए आप इंटीग्रेटेड चीज़ों को कवर कीजिए और एक टारगेटेड फोर्स डेवलप कीजिए। नहीं तो देखिए होता क्या है ना, आप चलिएगा राम भजन करने और हो जाएगा कुछ और ही भजन। इसलिए लगातार आपको इस प्रकार की घटनाएं होती है। और मैं लगातार आपको बोलता हूँ, एसी रूम में बैठकर जब निर्णयों का जब डिसीजन मेकिंग होता है ना, उसका धरातल पर आना बहुत ही मुश्किल हो जाता है। और यह एसी रूम में बैठ लिया गया निर्णय है, एसी रूम में लिया गया निर्णय है। हम पहले ऐसे मान लीजिए अगर इस प्रकार के मशरक थाने में अगर इस प्रकार जब्त स्प्लिट किया गया, तो क्या पूरे थाने के में जो लोग संलिप्त थे उस पर कार्रवाई हुई है? आप सोच के देखिएगा, रिकॉर्ड देख लीजिएगा, कुछ दिनों में यह आया राम गया राम वाला कॉन्सेप्ट आएगा। ये कौन प्रशासनिक जांच बैठेगी और उसको इसको है ना बरी कर, इसमें किसी किसी को गिल्ट नहीं पहुँच, कोई भी अधिकारी होगा ना उसे इसके लिए जवाबदेह नहीं तय किया जाएगा, खाना पूर्ति कर दी जाए। तो इस खाना पूर्ति वाले सिस्टम में क्या आपको लगता है कि हम या हमारे सिस्टम में इस प्रकार की घटनाएं जो हो रही उसको रोक पाएंगे? बिल्कुल नहीं रोक पाएंगे। ध्यान रखिएगा, इसके लिए जवाबदेह सभी को बनना होगा। अगर आप शराबबंदी लागू करना चाहते हैं ना, तो विधायिका को भी, कार्यपालिका को भी, न्यायपालिका को, तीनों स्तर को जवाबदेह तय करना पड़ेगा कि नहीं हम इस रूप से काम करने के लिए तत्पर है। मान लीजिए जब इस प्रकार की घटनाएं थाने में हो रही है, ट्रकों को बाईपास किया जाता है, विभिन्न विभिन्न तरीकों से लोग जब्त करते हैं, तो इसमें जो चीज़ें हैं ना, कौन लोगों की संलिप्तता है जो इतना बड़ा माफिया सिस्टम से लड़ रहा है कि अगर मान लीजिए सीएम के द्वारा, बिहार के सीएम के द्वारा ऐसी घोषणा की गई शराब पूर्णतः शराबबंदी होगी, अर्थात जो भी लोग कर रहे हैं शराब बेच रहे हैं, जहरीली शराब हो या कोई भी शराब हो बेच रहे हैं, तो सिस्टम से ये कैसे लड़ जा रहे हैं, उनमें इतनी क्षमता कहाँ से आ रही है? क्या इसके पीछे किसी का बैक हैंड है या किसी रसूख लोगों का बैक हैंड है या विधायक विधायिका का बैक हैंड है या न्यायपालिका का बैक हैंड है या कार्यपालिका का बैक हैंड चल रहा है, किनको सपोर्ट मिला, ये पहले सर्च कीजिए। आप लोग सर्च इसे कर लीजिएगा ना तो समस्याएं तुरंत सुलझ जाएगा, नहीं तो हम लोग बिना हवा में तीर चलाते रहेंगे और उसका असर ये होगा कि हम लोग के तीर समाप्त हो जाएगा पर निशाना कभी हम लोग साध नहीं पाएंगे। सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट आपको ये समझने की ज़रूरत है कि हम व्यवस्थाओं को कैसे ठीक करने के लिए तत्परता के साथ नीतियों को लागू कर रहे हैं, और ये सभी जगह लागू होता है। आप प्रशासनिक अधिकारी बनिएगा ना तो आपको इस संदर्भ में ये चीज़ें समझनी होगी। अगर कोई समस्या है तो उस व्यक्ति विशेष से मिलिए, उस व्यक्ति विशेष के समस्याओं को समझिए और उसके बाद उसके बैकग्राउंड को है ना, समस्याओं को सॉल्व करने का प्रयास कीजिए। नहीं तो एसी रूम में बैठ के निर्णय डिसीजन लीजिएगा ना तो इसी प्रकार की समस्याएं आपको जीवन में आएगी। तो आप चीज़ों को कवर कीजिएगा। देखिए यहाँ से डाटा रिलेटेड दिया, पूरा भारत का डाटा दिया गया है।
कि जहरीली शराब से पाँच साल में छः से ज़्यादा छः हज़ार से ज़्यादा लोगों की मौत हुई। उत्तर प्रदेश, हरियाणा, बिहार, झारखंड और छत्तीसगढ़, आपको मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, अभी हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, राजस्थान, आंध्र प्रदेश और पंजाब, कर्नाटक सभी जगह दिया गया। और ध्यान रखिएगा, पिछले साल सबसे ज़्यादा मौत दो सौ इक्यानवे जो उत्तर प्रदेश में हुआ। ऐसा नहीं कि केवल यह बिहार की घटना, यह पूरे भारत की घटना ऐसी है कि हम प्रशासनिक अक्षमता कायम किए हुए हैं इस मामले में। लोगों के व्यवहार, अब बोलिएगा कि लोगों के व्यवहार चेंज नहीं हो सकता है। एक सवाल बस मैं उन लोगों का कह, कहना चाहता हूँ, लोगों का व्यवहार आप किस संदर्भ में समाप्त करना चाहते हैं? ये बोलते हैं कि शराब नहीं पियो, सभी को पता है शराब बंद है, तो क्या आपको नहीं पता शराब बंद करने के लिए सेलिब्रिटी लोग प्रचार करते हैं, गुटखा बेचने के लिए सेलिब्रिटी लोग प्रचार करते हैं। कभी न्यायपालिका और सिस्टम ने इन लोगों को बैन किया है? लगाइए दस दस हज़ार करोड़ का इन लोगों को फाइन, पता चल जाएगा तुरंत सभी चीज़ें बंद हो जाएगी। हम लोग मोटिवेट होते हैं, आम लोग मोटिवेट होता है इन लोगों से, तो ये लोग जाके करते हैं। अब बता दीजिए, तीन लोग कोई पान गुटखा को बेचने के लिए तीन धुरंधर लोग शामिल हैं प्रचार करने के लिए, जो स्वयं को, और इनसे लाखों लोग प्रभावित हैं ना, ऐसा नहीं कि लाखों करोड़ लोग इससे प्रभावित हैं, तो उनके बिहेवियर को लोग सीखते हैं। तो क्या न्यायपालिका ने कभी ऐसा कार्य करने की कोशिश किया है? विधायिका ने कभी इसे नोटिस जारी भेजी है, या कार्यपालिका ने कभी इनको नोटिस भेजा कि आपने ऐसा क्यों कर रहा है? शराब के ब्रांड को प्रमोट किया जाता है तो क्यों किया जाता है बताइए? अगर ये बुरा चीज़ है तो एक तरफ से पैसा भी चाहिए लोगों को, और दूसरे तरफ से लोग मर रहे हैं, तो ये सब बातें भी करनी। या तो पूरी तरह शराब बंद करने के लिए पूरी तरह स्टेप उठाइए, नहीं तो चुपचाप कीजिए कि शराब सब ओपन कर दीजिए और सही चीज़ें बेचिए। आप है ना चीज़ों को सही तरीके से कीजिए, नहीं तो होगा क्या, आप दो नाव पर सवार रहिएगा ना तो समस्याएं भुगतना किनको पड़ेगा, इन जैसे लोगों को। और आप अदूरदर्शिता के साथ यह बोलिएगा बाद में कि यह क्या है कि हम जो शराब पिएंगे वो मरेंगे। क्या कभी आपने ये कोशिश किया? आपको ये अधिकार नहीं है कि आपके राज्य में इस प्रकार के प्रचार अगर आ रहा है उस पर आप बैन लगाइए, कभी लगा सकते हैं? तो डायरेक्ट नोटिफिकेशन दिलवाइए, समन लीजिए, हाई कोर्ट को बोलिए समन लेने के लिए, क्यों नहीं समन ले रहे हैं अगर इस प्रकार की घटनाएं हो रही हैं तो। एक बार नज़ीर तो पेश कीजिए। क्या नज़ीर पेश करना है? नज़ीर पेश करना है कि हम टाइट एक्शन लेंगे। आपके यहाँ बालिका गृह कांड हो गया और आपने आज तक कोई पब्लिक डोमेन में ऐसा काम किया है नहीं जहाँ पर महिलाओं को सुरक्षित की जा सके। आज तक कोई व्यक्ति पकड़ाया? इतना पेपर लीक हो रहा है, पेपर लीक हर जगह हर मामले में होता है, देखते हैं परीक्षा में पेपर लीक हो रहा है। प्रशासनिक क्षमता डेवलप करने के लिए आपने इसे नज़ीर पेश किया, अभी तक ट्रायल चल रहा है।
अब स्टाइल के नाम पर क्या हो रहा है पिछले छः महीने से एक साल से किसी को नहीं पता है। तो समस्या यही है, समस्या है कि आप चीज़ों को है ना किस रूप से देख रहे हैं, उसका इंटरप्रिटेशन कैसे कर रहे हैं और आप सिस्टम को इसे कैसे हैंडल करवाना चाहते हैं। तो खाना पूर्ति कर रहे हैं तो ऐसी प्रकार की समस्या आती है ना, तो आप आग बबूला अपने विधानसभा में मत होइए, नहीं तो जनता आपको सब देख रही है। कहने का मतलब ये है कि आप है ना क्या करना है, आप सभी लोगों को ये दो चीज़ें याद रखनी है। परीक्षा में जब भी पूछे तो इसके तकनीकी चीज़ों को कवर कीजिएगा कि समस्या कहाँ से उत्पन्न हो रही है। मैं अभी भी बोल रहा हूँ कि सीएम जी के द्वारा जो उठाया गया कदम बहुत ही सराहनीय कदम है, पर ये तभी सफल हो सकता है इसके बैक डोर को हम सही नहीं करें। जहाँ से बैक डोर से एंट्री होती है ना, उसको हम दरवाजे को मजबूत नहीं करेंगे ना तो ये ठीक नहीं होगा। बैक डोर एंट्री जो होती है वो किसी न किसी राजनीतिक व्यक्ति से होगा जुड़ा हुआ, किसी कार्य प्रशासनिक अधिकारियों से जुड़ा होगा, वहाँ ड्रॉप होगा, किसी न्यायिक व्यक्ति से ड्रॉप बैक जुड़ा होगा और किसी उस रसूख लोगों से जुड़ा होगा जो इन तीनों में अपना साठ गांठ बनाए होगा। तो ध्यान रखिएगा उस बैक डोर को है ना मजबूत करने की ज़रूरत है नीतीश जी और हमारे सिस्टम को, बाकी चीज़ें ऑटोमेटिक सही हो जाएगी। और कुछ नज़ीर पेश कीजिए इसमें, अगर कुछ करना चाहते हैं और कुछ बेहतर दिखाना चाहते हैं सोसाइटी को, हमारे लिए लोक कल्याणकारी राज्य के लिए, तो कुछ ऐसी चीज़ें कीजिए जो आपके लिए इस सिस्टम के लिए नज़ीर हो, नहीं तो बाकी चीज़ें ऐसी होती रहेगी। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। कुछ भावनाओं में मैं भी कभी बह जाता हूँ, इसलिए सॉरी, माफ़ कीजिएगा, पर ऐसी चीज़ें हैं कि सिस्टम में कुछ चीज़ें ड्रॉबैक और ड्रॉपफुल्स है जो इसका नाजायज़ फ़ायदा लोग उठाते हैं। अब देखिए सुप्रीम जो यहाँ पर बेंगलोर जो है कर्नाटक हाई कोर्ट ने एक बहुत अच्छा डिसीजन दिया है कि देखिए पहले सड़क पर गड्ढे होते थे, हादसे होते थे, एफआईआर नहीं होता था। तो जो कर्नाटक हाई कोर्ट ने क्या बोला है, माननीय कर्नाटक हाई कोर्ट कोर्ट ने कि अब है ना आप एफआईआर दर्ज कीजिए, अगर किसी को हादसे हो जाता है सड़क के गड्ढे कारण, तो उस पूरे सिस्टम को है ना आप एफआईआर दर्ज कर, जो रोड बनाया है उसके खिलाफ। तो इसके लिए एक नज़ीर पेश करेगा। तो ये सब केस स्टडी के तौर पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक ना। ये सब केस का जो रिव्यू आता है तो इसे केस स्टडी के तौर पर आप यूज़ कर सकते हैं। अगर मान लीजिए जवाबदेहिता तय करना है तो हमें उन पार्ट पर भी ध्यान देना होगा जहां पर हम एक बेहतर लोक कल्याणकारी राज्य को स्थापित कर सकें। जैसे लोक कल्याणकारी राज्य क्या कहता है कि लोगों के बेहतर काम करने के लिए हम संसाधनों का बेहतर उपयोग करें, यही कहता है ना। तो बेहतर संसाधन हम कैसे यूज़ कर सकते हैं। मान लीजिए सड़क और गड्ढे हो रहे हैं, उसके प्रति लोग टोल टैक्स भी लेते हैं। बहुत से सड़क देखते होंगे ना, रास्ते पर जाते हैं तो गड्ढे होते हैं, पर उसके एवज में आपसे रोड रोड टैक्स ले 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 लिया जाता है। वो आप गाड़ी परचेज करें उस दिन ले, या तो आप मान लीजिए किसी हाईवे पर जा रहे हैं, एनएच पर जा रहे हैं, वहाँ पर टोल टैक्स या नगर निगम टैक्स जो लिया जाता है, तो नगर में घुसने से पहले लिया जाता है ना। अगर आप दे रहे हैं तो जवाबदेह कौन बनेगा?
तो राज्य बनेगा तो राज्य में एजेंसियां सभी आ जाती हैं, तो राज्य को यह होगा कि अब इस प्रकार से भी काम करने की ज़रूरत है, नए नए कॉन्सेप्ट को डेवलप करने की ज़रूरत है। और याद रखिएगा यह कहाँ आपको केस स्टडी के तौर पर यूज करना है, आपको विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है से अलग हटकर जो विधि की सम्यक प्रक्रिया जो न्यायपालिका अपना रही है उस टॉपिक में आपको कवर करना। पॉलिटी की क्लास में मैंने आपको कवर किया था वो टॉपिक, याद रखिएगा। तो उसमें ये केस स्टडी के तौर पर यूज कर सकते हैं, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया और विधि की सम्यक प्रक्रिया के संदर्भ में। तो कमेंट सेक्शन में आप क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा, विधि द्वारा स्थापित जो प्रक्रिया है उसकी इस अनुच्छेद में चर्चा है। और क्वेश्चन एक आंसर और दीजिएगा, विधि की सम्यक प्रक्रिया, सम्यक प्रक्रिया कैसे झलकती है, आप इसे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। मैंने दोनों पर चर्चा कर चुका हूं और उसमें ये केस स्टडी आप लोग ऐड कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, देखिए एक PT फैक्ट इसे याद रखिएगा। PT फैक्ट के रूप में क्या याद रखना है कि इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय जो टर्मिनल है एयरपोर्ट, वहाँ टर्मिनल थ्री में डिजी यात्रा ऐप की शुरुआत का उद्घाटन किया, सेवा का उद्घाटन किया गया किनके द्वारा, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के द्वारा किया गया। तो ये PT फैक्ट आपको याद रखना है कि डिजी यात्रा ऐप कहाँ शुरुआत की गई, तो टर्मिनल थ्री में जो हमारा इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय टर्मिनल दिल्ली में जो है, नई दिल्ली में, वहाँ पर, और किनके द्वारा, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के द्वारा। चलिए एक कमेंट और बताते चलिए आंसर आप कमेंट सेक्शन में। ज्योतिरादित्य सिंधिया का जो क्षेत्र है, कौन निर्वाचन क्षेत्र कौन सा, ये कहाँ से जीत कर आए हैं, इनके पास मंत्रालय है, उससे पहले इस मंत्रालय के मंत्री कौन थे, दो चीज़ें आप लोग बताइएगा। जो इनको उड्डयन मंत्री दिया गया है ना, उससे पहले उड्डयन मंत्री भारत के कौन थे। चलिए हम लोग आगे बात करेंगे, आगे न्यूज में है, नीचे चले आते हैं। चुनावी बॉन्ड पर मैंने पहले भी न्यूज़ कवर किया, आप लोगों को याद होगा। चुनावी बॉन्ड प्लेलिस्ट में जाके देखिएगा, प्लेलिस्ट में आपको यूट्यूब के प्लेलिस्ट में मिल जाएगा। और सभी देखिए आज का टुडे न्यूज़ होगा, उसके नीचे है ना टुडे टॉपिक दिया रहता है, टॉपिक को देखकर भी आप कवर कर सकते हैं। तो चुनावी बॉन्ड के बारे में देखिए चीज़ें आई हैं, उसको आप लोगों को ध्यान रखना है। इसकी सुनवाई है ना जनवरी 2023 में आएगा। ये बहुत ही नज़ीर पेश करने वाला आपको केस होने वाला है, क्योंकि इससे देखिए चुनावी भ्रष्टाचार को कम किया जा सकता है, चुनावी बॉन्ड को हम कंट्रोल करें, चुनावी लेन देन को कंट्रोल करें, जिसमें पैसे की लेन देन होती है ना, चुनावी भ्रष्टाचार जो होता है उसको कम करने के लिए एक बेहतर कदम हो सकता है। हम लोग जनवरी 2023 का वेट करेंगे। और देखिए इसमें जो ए डी आर है, ए डी आर जो है एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म जो है, ये लगातार इसके संदर्भ में चुनावी सुधार के संदर्भ में काम करती है। और इसके वकील जो प्रशांत भूषण है, याचिका में संवैधानिक सवाल शामिल किए हैं जो चुनावी प्रक्रिया को लेकर है। तो आने वाले समय में हम तेईस जनवरी में इसका कवर करेंगे। और ध्यान रखिएगा क्वेश्चन का आंसर देना है। A D R का रिपोर्ट किस नाम से रिपोर्ट जारी करता है? पहले तो एक रिपोर्ट का बताइएगा। इसमें हाल ही में जो विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें कुछ रिपोर्ट आंकड़ा प्रस्तुत किया है, तो आप इस रिपोर्ट से संबंधित एक मेंस का क्वेश्चन लिखिएगा कि तमाम, एक सेकेंड यहाँ पे लिख देता हूँ क्वेश्चन, बेहतर से क्वेश्चन लिखिएगा, तमाम चुनावी सुधार के बाद भी, सुधार के बावजूद भी एडीआर रिपोर्ट, एडीआर रिपोर्ट चुनावी प्रक्रिया पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है, स्पष्ट करें। इसको आप डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में लिखिएगा, ज़्यादा लंबा नहीं लिखना है, डेढ़ सौ से दो सौ शब्दों में। क्वेश्चन समझ गए? तमाम चुनावी सुधार, चुनाव सुधार के बावजूद एडीआर रिपोर्ट चुनावी प्रक्रिया पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करता है, स्पष्ट करें। तो ये क्वेश्चन का आंसर, मेंस का क्वेश्चन का आंसर आप लोग टेलीग्राम चैनल पर सेंड कर दीजिएगा, मैं वेट करूंगा और सभी लोग लिखने की कोशिश कीजिएगा। अब देखिए केस स्टडी के तौर पर या तो एथिक्स का पेपर जो फोर है, पी फोर पेपर है, उसमें आप इसे यूज़ कीजिएगा। परिस्थिति जन साक्ष्य पर लोक सेवक, लोक सेवक को ठहराया जा सकता भ्रष्टाचार का दोषी। तो देखिए यहाँ पर कुछ टर्मिनोलॉजी का यूज़ किया गया, उसे आप लोग देखिएगा। परिस्थिति जन साक्ष्य क्या होता है इसको पहले आप लोग जानिए। परिस्थिति जन साक्ष्य, मान लीजिए कुछ रिश्वत जो होंगे, परिस्थिति जन साक्ष्य, एक सेकंड एक सेकंड कहाँ जा रहे हो जी, चलिए हाँ, <clears throat> परिस्थिति जन साक्ष्य के आधार पर रिश्वत दिए गए दोषी ठहराया जा सकता है, भले उसके खिलाफ कोई प्रत्यक्ष मौखिक दस्तावेज सबूत नहीं है। जस्टिस एस ए नज़ीर की अध्यक्षता में वाले पांच संविधान की पीठ ने कहा, शिकायतकर्ता के साथ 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 अभियोजन पक्ष को भी ईमानदारी प्रयास करने चाहिए ताकि भ्रष्ट लोक सेवक को दोषी ठहराते हुए सजा दी जा सके और शासन प्रशासन भ्रष्टाचार को मुक्त किया जा सके, इस निर्देश में कहा गया है, बातें की गई है। तो यहाँ पर कुछ सवाल उठता है, उससे पहले हम लोग देख लें, क्या रिश्वत के संबंध में प्रत्यक्ष या प्राथमिक साक्ष्य का अभाव की स्थिति में किसी लोक सेवक के अपराध को आकलन, आकलन अन्य सबूतों के आधार पर किया जा सकता है, ऐसी बात इनके द्वारा की गई थी। तो यहाँ शीर्ष अदालत ने कहा कि यदि शिकायतकर्ता बयान से मुकर जाता है, ध्यान रखिएगा, बयान से अगर मुकर जाता है और उसकी मौत हो जाती है तो ऐसी स्थिति मामलों में क्या साक्ष्य पर हम लोग विश्वास कर सकते हैं या किसी के मौखिक साक्ष्य, साक्ष्य पर हम लोग विश्वास कर सकते हैं, ऐसा फल हो सकता है। इसके बारे में संवैधानिक स्थिति की बात की तो उनके द्वारा बोला गया कि हम इसी संदर्भ में, इन परिस्थिति जन स्थितियों के संदर्भ में अगर कोई व्यक्ति विशेष।
कोई व्यक्ति विशेष शिकायत करने से मान लीजिए पहले बोलता है कि हाँ मैंने इस व्यक्ति को देखा है किसी मामले में भ्रष्टाचारी कर रहा था, पैसा ले रहा था या किसी प्रकार गबन कर रहा था, और जब अदालत में जाता है तो वो मुकर जाता है, किसी कारणवश हो सकता है उस अधिकारी के द्वारा दबाव दिया गया होगा, उस अधिकारी द्वारा उसे पैसा दे दिया गया या किसी और अतिरिक्त दबाव में वो मुकर जाता है कि नहीं हमने नहीं देखा, तो अदालत के बाद क्या होगा इसके संदर्भ में क्या कर सकता है। दूसरा, अगर इसी कालक्रम में सुनवाई के कालक्रम उस, उस जो साक्ष्य दे रहा है अर्थात जो प्रत्यक्षदर्शी है उसकी मृत्यु हो जाती है तो न्यायालय के बाद क्या स्थिति बचेगी इसके संदर्भ में। तो यह ही बोल रहा है कि हम परिस्थिति जन साक्ष्यों को भी देख सकते हैं, अर्थात उससे इर्द गिर्द कोई और भी साक्ष्य होगा तो हम उस पर रिबिल्ड करेंगे, हम उसको चीज़ों को समझेंगे, उसके बाद हम निर्णय लेंगे। <coughs> तो यह बहुत ही महत्वपूर्ण कदम है। तो दो चीज़ें याद रखिए, इस कॉन्सेप्ट से आपको पेपर फोर में कवर होगा कि प्रशासनिक भ्रष्टाचार को रोकने के लिए जो संविधान ने निरंतर प्रयास किया है और जो न्यायपालिका जो विधि द्वारा सम्यक प्रक्रिया को अपनाया है उसके संदर्भ में आपको टॉपिक को कवर करेगा ये। तो आप वहाँ पे एग्जाम्पल इसको पुट कर सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं कि साक्ष्य केवल व्यक्तिगत रूप से अगर नहीं भी रहता है, प्रत्यक्ष रूप से भी नहीं रहता है, तो हम परिस्थिति जन साक्ष्यों का उपयोग कर अब न्यायालय इन भ्रष्टाचारियों पर खिलाफ कार्रवाई कर सकती है। ऐसे बहुत से मामले देखे गए जहाँ पर क्या होता था कि ऐसे भ्रष्टाचार के बड़े-बड़े भ्रष्टाचार के मामलों में क्या होता था कि जो प्रत्यक्षदर्शी था, जो आपको जाके न्यायालय में अपना बयान देता, वो किसी न किसी कारण से पलट जाता था, या तो उसकी हत्या हो जाती थी या तो दुर्घटना हो जाता। तो ये कहीं ना कहीं है ना भ्रष्टाचारियों को है ना भ्रष्टाचारियों के संदर्भ में उनके चीज़ों को साबित करने में बाधा होती थी, जिससे वो चुपचाप भ्रष्टाचारी बच जाते थे। तो इसलिए यह बहुत बेहतर कदम है कि परिस्थिति जन साक्ष्यों को भी एक ट्रायल रूम में लेकर आना और उसे उसके संदर्भ में चीज़ों को देखना और उसके बाद निर्णय लेना कि क्या कोई व्यक्ति भ्रष्टाचारी है या नहीं है। तो ये आने वाले समय में एक नज़ीर पेश करेगा, इसके बहुत से एस्पेक्ट आपको पॉजिटिव दिखेंगे। तो हम लोग वेट करेंगे तब तक ऐसे कोई केस आए तो उसके बारे में फिर हम लोग चर्चा करेंगे। इसके बारे में आप लोग जहरीली शराब के बारे में बता ही दिया, आप इसका डाटा एनालिसिस कर लीजिएगा। बिहार वाले बिहार का करेंगे, झारखंड वाला झारखंड का, उत्तर प्रदेश उत्तर प्रदेश का, और समग्र जो करना चाहते हैं देखिएगा यहाँ पर समग्र जो करना चाहते हैं, कहाँ गया जी।
समग्र करना चाहते हैं तो ऐसे आप लिखिएगा। और बिहार, यूपी, आपको एमपी, ऐसे ऐसे आप लोग करते चलिएगा, जिसका सबसे ज़्यादा होगा लास्ट में कर दिएगा, या पहले से आप ये भी कर सकते हैं, सबसे बड़ा छोटा ऐसे बना सकते हैं, ठीक ना। तो आप ये डाटा को यूज कर सकते हैं, ऐसे इसको डाटा एनालिसिस कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे चीन के संदर्भ में, जो कल भी एक न्यूज़ आया था तो उसे भी आप लोग की नोट्स बनाए होंगे मुझे उम्मीद है। और साथ में साथ अब इसको भी की नोट्स आप इसके संदर्भ में बनाइएगा। क्या बनाना है कि जो 3 लाख करोड़ रुपए का निवेश किया गया हमारे भारतीय सेनाओं में, देखिए क्या है। केंद्रीय सड़क परिवहन जो है राज्य मंत्री नितिन गडकरी ने ट्वीट कर हैंडल साझा किया है कि, कि पूर्वोत्तर के सीमा पर सामरिक महत्व के परियोजनाओं को 3 लाख करोड़ रुपए राशि खर्च की जा रही है। बयान स्पष्ट है कि बीते कुछ वर्षों में पूर्वोत्तर सीमाएं की प्राथमिकता दी जाएगी। और एक पूर्वोत्तर से संबंधित योजनाएं हैं, याद रखिएगा, प्रश्न वो पूछेगा आप लोग से, और इस पर मैंने आपको चर्चा भी किया। हाल ही में इससे संबंधित डाटा आपको न्यूज़पेपर में आया था और मैंने उस पर आपको बताया भी थे, इसको बेहतर तरीके से कीजिएगा। पूर्वोत्तर जोड़ लिंक जो परियोजना है पीएम पीएम विजिल, आप उसे जरूर देखिएगा, पीएम विजिल उसको एक बार देख लीजिएगा, प्रश्न उससे जरूर पूछेगा। ये पूर्वोत्तर जो खास योजना, पूर्वोत्तर को ध्यान में रख के जो योजनाओं को डेवलपमेंट किया जा रहा है, योजनाएं लाई जा रही है उसके संदर्भ में, तो इसे जरूर आप लोग कवर कीजिएगा। फिर उसके बाद देखिए यहाँ पर बहुत से आंकड़े दिए गए हैं, उसको एक बार देख लेना है। अरुणाचल, अरुणाचल जो है बन रहा अहम हाईवे, तो इसके बारे में बस ये क्या करना है कि याद रखना है, इसको ज़्यादा वरीयता नहीं देना। रीज़न इसके पीछे क्या है पता कि आपको बस डाटा याद रहना चाहिए। अगर डाटा अगर याद रहेगा तो पूछेगा कभी भी एग्जाम में तो उसको कहीं भी पुट कर सकते हैं। वो सामरिक महत्व वाले प्रश्न में पूछ सकते हैं, या विकास जो हो रहा भारतीय भारत में विकास, उसके संदर्भ में भी टॉपिक को कवर कर सकते हैं, तो पूर्वोत्तर का एग्जाम्पल दे सकते हैं, क्योंकि लगातार आज़ादी के बाद ये क्षेत्र जो था, सेवन सिस्टर जो था, ठीक ना, वो रहा है, रहा है क्या रहा है आपको, इस पर उतनी खास योजनाएं, खास ध्यान नहीं दिया गया है। तो 2014 के बाद विस्तृत रूप से ध्यान दिया गया सामरिक महत्व के कारण, तो इसलिए आप विकास के संदर्भ में भी इसे यूज़ कर सकते हैं। और देखिए यहाँ पर हाईवे जो है कहाँ से कहाँ तक जाएगा इसे देखिएगा, तो यहाँ से तवांग से जाएगा मेचुका, मेचुका से जाएगा देसाली, देसाली से एक हवाई, हवाई से विजयनगर एक जगह है जो आपको अरुणाचल प्रदेश लास्ट बॉर्डर तक जाएगा। तो ध्यान रखिएगा इस, इस हाईवे को आप लोग रखिएगा, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण हाईवे होने वाला, क्योंकि अरुणाचल प्रदेश के सामरिक महत्व को बढ़ा देगा, हमारी सेनाओं को यहाँ तक पहुँच आसान हो जाएगी, रसद लेना आसान हो जाएगा, इसलिए यह जरूरी हो जाता है। ये आने वाले एग्जाम में इससे प्रश्न आपको जरूर पूछेगा, ध्यान रखिएगा, क्योंकि ये सामरिक महत्व वाला क्षेत्र है ना, तो जब भी इस प्रकार के अपडेट होते हैं 3 नेशनल हाईवे भी बनाए जाएंगे जो चीमा क्षेत्र के। देखिए ट्रांस हिमालय हाईवे याद रखिएगा, trans Arunachal Pradesh highway, east west corridor highway आपको यहाँ पर बन रहे हैं, तो इसको ध्यान में रखना है। इसी के संदर्भ में प्रश्न आपको पूछ सकता है, तो सारे अपडेट कर लीजिएगा आप लोग, कुछ चीज़ें स्वयं से भी कीजिए ताकि आप लोग कुछ चीज़ें सीख सकें। अब देखिए इसी की तरह देखिए वज्र को झटका बना रहा है भारतीय सैनिकों का प्रहार। जो पिछला बार घट घटना हुआ था, गलवान का घटना हुआ था ना, उसी से सीख लेकर एक एपोस्टेन प्राइवेट लिमिटेड है, स्टार्टअप कंपनी है, उन्होंने क्या किया, नए नए हथियार डेवलप किया चीन, क्योंकि हम चीन से युद्ध नहीं कर सकते हैं ना, तो इसलिए वहाँ पर कुछ ऐसे हथियार डेवलप किए जा रहे हैं जहाँ पर मारपीट या झड़प इस प्रकार से हो तो भारतीय सेना थोड़ा सा प्लस पॉजिटिव पॉइंट से हो, तो इसके लिए देखिए कुछ हथियार डेवलप किया गया जिसे हम लोग किस रूप से जानते हैं, और सेपर पेन, सेपर पंच, दंड, सेपर शील्ड, ऐसे हथियार जिनका उपयोग भारतीय सेना बचाव के लिए कर सकता है। तो देखिए यहाँ पर कुछ कुछ का नाम आप लोग रखिएगा। देखिएगा इसे क्या करना है आपको, है ना, यूट्यूब पर सर्च करना है नवीनतम हथियार, वज्र नाम रखिएगा आपको, वज्र, त्रिशूल और सेपर पंच, या तो इस कंपनी का नाम लिखिएगा, इसके बाद नवीन डेवलपमेंट लिखिएगा हथियार के संदर्भ में, तो यूट्यूब पर कुछ सर्च होगा। तो उसके बाद क्या करना है, इसको वज्र को देख लेना, सेपर पंच को देखना, त्रिशूल पंच, त्रिशूल को भी देख लेना है <clears throat> यह कैसा बना हुआ है। एक्चुअली इसको जब तक देखिए समझिएगा नहीं। यह ऐसा हथियार है ना जो जो हमारे पुराने जो हथियार होते थे, जो पुराने हमारे सभ्यताओं में जो चीज़ें यूज है, जैसे त्रिशूल हम लोग यूज करते हैं ना, तो त्रिशूल एक को एक नवीनतम रूप दिया गया है जो हथियार के रूप में आएगा और ये भारतीय सेनाओं में यूज़ किया जा सकता है। कुछ ऐसे हथियार हैंडेड हथियार है, कुछ ऐसे बकल्स है जो हम इसको यूज़ कर सकते हैं इन सभी के लिए। तो इसे एक बार आप लोग है ना क्या करिएगा, बस सर्च करके देख लीजिएगा तो ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ पाइएगा कि हाँ ये क्या है। और गूगल पर सर्च करना बहुत आसान है, आप यूट्यूब पर आसान कर से इसे सर्च कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे। देखिए भारत को मिला छत्तीसवां आखिरी rafel आपको मिल गया है। 2016 में इससे संबंधित इमिग्रेशन के साथ 2016 में हुए समझौता, जिसमें अंठावन हज़ार करोड़ रुपया का यह समझौता था, जिसमें छत्तीसवां rafel आपको मिल गया। और पहला था, तो कमेंट सेक्शन में बताइए पहला राइफल कहाँ आया था, किस बेस पर उतरा था और उसे किस बेस पर उतरा था पहला राइफल। ये प्रश्न भी बीपीएससी में पूछा, तो इसे आप लोग कवर कीजिएगा। और जो लास्ट आया ना उसमें याद रखिएगा इस कमेंट को, भारतीय सेना ने बोला है द पैक इज कंप्लीट. आपको भारतीय सेना का एक बयान आया, तो उसे आप लोग याद रखिएगा। किसके संदर्भ में यूज किया गया, तो PT में यह प्रश्न पूछ सकता है। द पैक इज कंप्लीट किसके संदर्भ में आया, तो मिसाइल जो है ना, मिसाइल कर रहा हूँ, rafel का जो अंतिम छत्तीसवां बेड़ा आया है, छत्तीसवां जो राइफल आया है, जो बेड़े को पूरा किया है उसी के संदर्भ में किया है, तो rafel के संदर्भ में किया गया है। उसी तरह आपको एक टर्म और यूज किया गया, ध्यान रखिएगा, फिट ड्राई, फिट ट्राई, तो इसमें किनका ट्वीट आया है, ध्यान रखिए भारतीय वायुसेना का ट्वीट आया है फिट ट्राई, तो ये भी आपको द पैकेज इज कंप्लीट, यह आपको याद रखना है पूरा, फिट ट्राई और द पैकेज ऑफ कंप्लीट, इस ट्वीट को ध्यान रखिएगा, ये रफाल के संदर्भ में है। और जो इसके साथ ही साथ देखिए रा, rafel सौदा पूरा होने पर जो है फ्रांस के जो राजदूत है एनुअल लेनिन, उनके द्वारा कहा गया कि rafel ने भारतीय धरती पर उतरने के बाद पूरे उपकरणों के साथ छत्तीस राफेलों को देखकर उन्हें गर्व हो रहा है। तो भारत फ्रांस के बीच जो संबंध है उसके संदर्भ में भी इसे आप यूज कर सकते हैं कि कैसे इसे समझ रहा है, तो ये चीज़ें आप लोग को ध्यान रखना। और ये जो जो बेस को कहाँ कहाँ रखा गया, अम्बाला में रखा गया, हरियाणा में रखा गया, पश्चिम बंगाल के होसीमारा में तैनात किया गया है, जो भारतीय सेनाओं को भारतीय सेनाओं को मजबूत करेगा वायुसेना से। और ख़ासकर समझिएगा इसे कहाँ तैनात किया जाएगा, इसे तैनात किया जाएगा उत्तर पश्चिमी जो सीमा प्रांत है आपको पाकिस्तान का, वहाँ पर किया जाएगा। जिसमें देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि भारत के पश्चिमी और उत्तरी सीमा जो प्रांत क्षेत्र है, अर्थात ऐसे इंडिया का मैप है ना, ऐसे है, इन सीमाओं पर आपको है ना <coughs> सॉरी, इन सीमाओं पर आपको तैनात किया जाएगा। चलिए नेक्स्ट हम लोग बात करेंगे, नेक्स्ट नीचे है, आज आपको जहरीली शराब के संदर्भ में कुछ प्रश्न किया गया जो मैंने आप लोग को बताया, वही प्रश्न यहाँ पर है कि ऐसा अगर नहीं है तो विडंबना क्या है ऐसा होने का। तो इन चीज़ों को प्रतिबंध अगर किया गया है फिर भी इसके आंकड़े कुछ दिखाए जा रहे हैं, जैसे एसिड अटैक हुआ है उस पर भी प्रतिबंध न्यायालय ने लगाया है, शराबबंदी में बिहार सरकार ने बंदी लगाया, फिर भी ये घटनाएं इससे हो रही थी। इसका मतलब किस और हम सिस्टम को ले जा रहे हैं, कैसे काम करें, उसके संदर्भ में प्रश्न चिन्ह का किया गया है, जो मैंने आप लोगों को पहले भी कवर किया है, तो उसे एक बार देख लीजिए, ज़्यादा कुछ है नहीं इसमें। और पहला आर्टिकल है चुनाव से प्रेरित, राजनीति पॉलिटिक्स से प्रेरित, उसे भी आपको छोड़ देना है। चीन की आत्मकता के प्रति आवश्यक है, तो चीन के संदर्भ में कुछ बातें की गई। तो यहाँ पर देखिए हाल ही में भारत जो ग्लोबल क्यों इतना चीन परेशान है, तो उसके संदर्भ में बातें की गई है, तो उसे आप लोग देखिएगा कैसे क्या हो रहा है, जिसमें आपको बातें याद रखनी है। <clears throat> एक सेकेंड होल्ड कीजिएगा, कि भारत जी ट्वेंटी सम्मेलन आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर ग्लोबल पार्टनरशिप अलायंस की अध्यक्षता कर रहा। उसी के संदर्भ में आपको चीज़ें यहाँ पर देखने को मिले, कुछ धूमिल होने का प्रयास किया। उसी के साथ साथ दलाई लामा का एक बयान आप लोग याद रखना है, जिसमें उन्होंने बोला क्या है कि कुछ समय पहले इनका बयान आया था कि मैं मरना पसंद करूंगा भारत की भूमि पर, पर चीन चीन में कुछ अधिकारियों की मौजूदगी के बीच मरने के बजाय मैं आज़ाद लोकतांत्रिक भारत में अंतिम सांस लेना चाहूँगा। इससे भी क्या हुआ, इससे भी चीन का जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो प्रभाव था वो कुछ न कुछ धूमिल होता है, वैश्विक छवि पर उजागर होता है किस प्रकार से उसने। और दलाई लामा कोई आम आदमी तो है नहीं ना, इन्हें बताइए तो इन्हें कौन कौन सा पुरस्कार दिया गया है, पहले तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा इनको कौन कौन सा पुरस्कार मिला है। इनमें हाल ही में कौन से सीरीज है ना सदगुरु के साथ शुरू किया था, या मुझे ये बताइएगा। ये सीरीज़ आप लोग को ज़रूर देखनी चाहिए कि इस सीरीज़ में उन्होंने क्या कहा है, तो आप ये सबको ध्यान में रखना है। और साथ ही साथ जो हमारे समझौते हुए उसके बारे में भी चर्चा रहा, विवाद का कारण क्या है, पहले भी मैंने इस आप लोग को चर्चा किया है। फिंगर फाइव नाम एक गैर आधिकारिक नीति अनुसरण करता है असल चीन, और फिंगर फाइव जो फाइव फिंगर है उसके संदर्भ में, जिसके तहत चीन तिब्बत को अपनी हथेली के रूप में देखता है। ये देखिए मैंने आपको पहले भी कवर किया है, पर यहाँ देखिए चीन तिब्बत को अपने हथेली के रूप में देखता है, लद्दाख और लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान, अरुणाचल प्रदेश को इसकी पांच उंगलियों के रूप में देखता है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि भारत का भूभाग यह क्षेत्र है, ध्यान रखिएगा, ठीक है ना, है ना, है ना, है, इसको नीचे और ले जा सकते हैं। तो नेपाल आपको यहाँ पर है, भारत चीन की सीमा यहाँ से लेके यहाँ से लेकर यहाँ तक मिली हुई है चीन की सीमा, है ना। चीन आपको पहले यहाँ था ऐसे, चीन ऐसे था, तिब्बत का भूभाग ये था, इसको जिसने हड़पा था। तो आप लोग बताइए तिब्बत पर सबसे पहले उन्होंने कब कब्जा जमाया चीन, पहले मैंने चर्चा भी किया। इस तिब्बत को हथेली मानता है, इस पर कब्जा वो किया हुआ, तो उसके साथ वो क्या कहता है कि लद्दाख, नेपाल, सिक्किम, भूटान और अरुणाचल प्रदेश को ये पांच उंगलियों मानता है। सिक्किम को भी ले चल हड़पना चाहता है, भूटान को भी हड़पना चाहता है, नेपाल को भी हड़पना चाहता है। इस तरीके के वो पांच उंगलियों के संदर्भ में बातें चर्चा करता है। हड़पने कहने का मतलब वैदेशिक नीति प्रभाव छोड़ना चाहता है वो, और कुछ दावों उसके भूमियों पर दावा करना चाहता है, जिसके संदर्भ में वो है ना इस भूभाग को अगर उसका बस चले चीन का तो उस, वो तो पूरा विश्व पर अपना दावा कर देगा। अगर अमेरिका में उसका कोई साक्ष्य नहीं तो अमेरिका पर भी कल दावा कर देगा कि यह मेरी भूमि क्षेत्र पर। अगर मान लीजिए इस प्रकार के उसका नीति है तो भारतीय भूभाग से सटा हुआ क्षेत्र पर वो क्या दावा नहीं करे, क्यों नहीं करेगा, वो तो कर ही सकता है। जब हांगकांग को, जापान के कुछ प्रांतों को, यहाँ तक कि फिलीपींस के कुछ द्वीपों पर भी उसके दावे देखने को मिलते हैं कि जो आपको नाइन डैश थ्री है ना, याद होगा नाइन डैश थ्योरी जो उसका चीनी का पूर्ववर्ती भाग है, नाइन डैश थ्योरी मैंने आप लोगों को बताया था। तो उसमें बहुत से अब पड़ोसी देशों के द्वीपों को ना ये अपना द्वीप मानता है। अब पता नहीं ये 1948 से पहले कहाँ इसके सारे दावे थे, समझ में नहीं आता है। पर जब देश सशक्त होता है ना, देश जब सशक्त होता है, किसी उस देश देश को शक्तियाँ प्राप्त हो जाती जिसके जिसके नीतियों में मौलिकता नहीं रहे, जिसके जवाबदेहिता नहीं रहे और विश्व शांति के लिए काम। देखिए, जबकि यह देश आपको क्या कहता है, बुद्ध के शरण को चलता है, बुद्ध के नीतियों को मानता है, फिर भी है ना यहाँ पर चीनी लोग बुद्ध, भगवान बुद्ध को है ना बहुत उच्च कोटि के श्रेणियों में रखते हैं। उन अगर जितना हम लोग नहीं मानेंगे हिंदू धर्म, मुस्लिम धर्म जितना नहीं अपने धर्मों को प्रति चीज़ों को समझते हैं ना, अपना अनुसरण करते, उससे कहीं ज़्यादा बौद्ध धर्म को वो लोग चीनी लोग अनुसरण करते हैं। अगर मान लीजिए बौद्ध के खिलाफ में अगर एक शब्द भी बोल दूँ ना, तो रिटलिएट ये लोग ऐसे करेंगे ना जैसे आप दुनिया का सबसे बड़ा पाप किए होंगे। तो ध्यान रखिएगा, उस प्रकार के कॉन्सेप्ट वाले देश भी इस प्रकार की नीतियों को पालन कर रहे हैं। तो समझिएगा जो आस्था के प्रश्न है उसके व्यवहार में कितना अंतर हो जा रहा है। तो ये चीज़ समझने की ज़रूरत है कि हमें क्या समझना है, क्या नहीं समझना। तो बात यहाँ समझने की यही है कि चीन लगातार अपनी शक्तियों का प्रदर्शन करता रहा है, करता रहेगा और करने की स्थिति में हमेशा रहेगा। इसलिए अगर इसे रोकना है सभी देशों को लिए, सभी देशों अपने क्षेत्रीय संप्रभुता को रोकना चाहते हैं, सभी जो आसपास के देश है उसको एकजुट होकर है ना एक संगठन बनाने की ज़रूरत है। और संगठन बनाने बनाने के साथ साथ उस पर कुछ बेहतर कार्य करने की भी ज़रूरत है कि हम इसके साथ कैसे ट्रीट करेंगे। अगर आप नहीं करोगे तो ये आने वाले समय में छोटे-छोटे जितने देश हैं ना वो सब इस पर है ना क्या करेगा, आपको दबाव डालेगा और वो अपनी सीमाओं में मिला लेगा। तो हम लॉबी क्रिएट कर सकते हैं इसके खिलाफ, और इसमें लॉबी क्रिएट करने में उन देशों को भी शामिल कर सकते हैं जो इनके खिलाफ काम करता है। देखिए, कोई भी देश अपनी संप्रभुता के लिए काम करता है ना, वो भारत हो, भूटान हो, सिक्किम हो, नेपाल हो या जापान हो, हांगकांग हो, या तो और भी क्षेत्र जो उसके आसपास के क्षेत्र है, तो ये सब क्या करेगा कि आपको अपनी संप्रभुता के लिए काम करता है। तो इनसे संबंधित गुट बनाने की ज़रूरत है और इसको है ना खुले मंच पर इसके जो विस्तारवादी नीति उसका इसका विरोध करना चाहिए। इसमें आपको अमेरिका साथ दे सकता है, यूरोपीय अन्य देश साथ दे सकता है, जो केवल उससे सहयोग लिया जा सकता है, इसके मंचों का प्रयोग किया जा सकता है। तो ध्यान रखिएगा, हम ये काम हमारी, हमारे जो लोग हैं वो कर सकते हैं। तो ये सब चीज़ें अपडेट होने वाली हैं, जल्द ही कोई ना कोई संगठन आपको दिखेगा। अब यहाँ पर मैंने बोला था कि आपको चीन जो आयात है उसको हम लोग कम करेंगे तभी चीज़ें <clears throat> हम लोग चीन को प्रतिबंधित कर सकते हैं, चीन के नीतियों को रोक सकते हैं। तो उसी में देखिए आयात अभी संभव नहीं वर्तमान हालात में, पर आने वाले समय में जो चीज़ें होंगी वो देखने वाली बात है। मैंने आप लोगों को पी आई एल योजना के बारे में बताया था ना, प्रोडक्शन लिक्विड इनिशिएटिव, तो इसके संदर्भ में देखिए लगातार प्रयास किया जा रहा है और इसके आंकड़े बहुत सुखद है, सुखद है। इस जो हम चीन पर हमेशा डिपेंड रहते थे उन आयातों के संदर्भ में, उन वस्तुओं के संदर्भ में, उसमें गिरावट आई है। हमारा प्रोडक्ट बिल्ड हुआ, हम स्वयं उस पर या तो निर्माण कर सके या तो हम उससे जो चीज़ें हैं डेवलप कर सकें। तो ये पी आई एल योजना बहुत महत्वपूर्ण हो जाएगा इंफ्रास्ट्रक्चर के संदर्भ में कि हम अपने ही क्षेत्र पर है ना डेवलप और मैन्युफैक्चरिंग कर सकेंगे और बेहतर चीज़ों को प्राप्त कर सकेंगे। तो ये चीज़ आप लोग को याद रखना है। चालू वित्त वर्ष में फार्मा उत्पाद चीन से होने वाले आयात में पिछले वित्त वर्ष के समान में तैंतीस प्रतिशत गिरावट हुआ। आप लोगों को पता होगा पहले 80 से 90 परसेंट हम जो आ, जो कच्चा माल होता था इसका फार्मा उत्पाद का हम चीन से ही आयात करते थे, उसमें तैंतीस प्रतिशत का गिरावट हुआ। और हाल ही में दो तीन जगह फार्मा पार्क बनाया गया है, तो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कहाँ पर फार्मा पार्क बनाया गया है। हाल ही में इसका उद्घाटन हुआ है, जिस पर न्यूज़ भी मैंने कवर किया था। कितने लोगों को याद है मैं देखना चाहता हूँ आप लोगों को, तो चलिए उसका उत्तर दे दीजिएगा। और सबसे बड़ा फार्मा पार्क है उस राज्य का, तो आप लोग उसे बताइएगा। साथ ही साथ इस साल अक्टूबर में मुकाबले तेईस प्रतिशत की गिरावट हुई, तो लगातार सुखद न्यूज आ रहा है। चीन इस साल जो हम लोग करते थे कुल जो डॉलर का आयात किया है सेवन पॉइंट एट फाइव डॉलर का, जो मुकाबले नाइन पॉइंट सेवन थ्री कम है। तो यह देखिए कि उसके व्यापार हम लोग घट रहे हैं, आने अर्थात आयात घट रहा है। तो ज़रूरी है कि हम लोग निर्यात को भी बढ़ावा दें, तो उसके प्रोडक्ट को हम लोग बनाएं उसके एवज में, तो बहुत सी चीज़ें वो हम लोग को खरीदेगा भी। ध्यान रखिएगा उसके प्रोडक्ट को हम अन्य राष्ट्र अन्य राष्ट्रों को बेच सकते हैं और उसके जो डिमांड है ना, उसका जो प्रोडक्ट डिमांड है चीन का, उसको हम लोग जल्द से जल्द पूरा करते हुए उसके जो बैलेंस ऑफ ट्रेड है, जो हम लोग घाटे में चलते हैं ना, उसको कम किया जाए। और एक क्वेश्चन का आंसर बताइएगा, चीन के साथ भारत का कितना व्यापार घाटा है। तो ये सब चीज़ें आप लोग क्वेश्चन आंसर करते रहिएगा। इस पर सारे चीज़ों को मैं पहले कवर कर चुका हूँ, इसलिए दोबारा ये सब चीज़ों पर चर्चा परिचर्चा करने की जरूरत नहीं है। चलिए, एक पैट्रियाट मिसाइल है, इसके बारे में आप लोग जरूर देख लीजिएगा। विश्व का सबसे खतरनाक जो मिसाइल सिस्टम है, भेदी प्रणाली है, जैसे एस फोर हंड्रेड है ना रूस का, जिसे भारत खरीदा है, उसी में पैट्रियाट मिसाइल है। उन्नीस सौ अस्सी के दशक में ये क्या करेगा, ये यूक्रेन को देने वाला है अमेरिका, जिसमें कितनी लागत होगी, चालीस लाख डॉलर पाउंड के खर्च आएगा इसमें, और ये लागत आएगी, और इसमें सौ लाख डॉलर आता है इंटरसेप्टेड सर्वे का खर्च आता है टोटल। अगर हम इसके सेटअप को तैयार करें, इसको डेवलप करें, तो एक सौ लाख डॉलर आता है इंटरसेप्टेड का खर्च। तो ये चीज़ें आप लोग को अपडेट करना और एक सौ अस्सी के संदर्भ में तो बस याद रखना है, पैट्रियाट मिसाइल हाल में किसे दे रहा है अमेरिका, PT फैक्ट के रूप में पूछ सकता है, तो इसे कवर कर लेना है, ठीक ना।
चलिए एक और याद रखिएगा, अष्टाध्यायी का जो लेखक थे पाणिनि, उनके वेद को एक सूत्र को जो सूत्र को एक भारतीय ने उसे डिकोड किया है। In Panini we trust discovery algorithm for rule conflict resolution in the Ashtadhyayi की इस गुत्थी को सुलझाया, अष्टाध्यायी के व्याकरण को इन्होंने क्या किया है, सॉल्व किया है। कुछ सूत्र था उसको, उसको इस शोध पत्र में शोध सॉल्व किया है। और देखिए यह अष्टाध्यायी के सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक और पारिवारिक जीवन के नियमों का विस्तृत विवरण करता है। अष्टाध्यायी जो है पाणिनि का अष्टाध्यायी आप लोग हिस्ट्री में पढ़ते होंगे। और जर्मन जो विद्वान थे मैक्स मुलर ने उनको, उनका कहना था इस ग्रंथ के सामने अंग्रेजी या ग्रीक या लेटिन संकला, संकला जो संकल्पना है वो नगण्य है। और एक कॉन्सेप्ट बताइएगा, एक किसी विद्वान ने यह बात बोला था कि आज़ादी जब हम लोग ब्रिटिश काल में थे, ब्रिटिश काल क्रम खंड में थे, तो किसी एक विद्वान ने यह बोला था नहीं कि भारतीय जो ग्रंथ है पूरा ग्रंथ यूरोप के किसी एक लाइब्रेरी के में रखे गए पुस्तकों के से भी नगण्य है। तो ये किनका किनका बयान है या किनके द्वारा कहा गया था ये मुझे बताइएगा आप लोग। जो भारतीय उपग्रंथ है, जो भारतीय जो संग्रह है ग्रंथों का या जो साहित्य का संग्रह है, वो यूरोप में रखे किसी लाइब्रेरी में पुस्तकों के कुल संग्रह से ज्ञान से कम है। ये किस विचारधारा का बोला, कि, कि, किनके द्वारा बोला गया था विचार, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइएगा। ये हिस्ट्री में बहुत महत्वपूर्ण कोटेशन है। तो यहाँ पर देखिए अष्टाध्यायी के बारे में, पाणिनि की जो अष्टाध्यायी उनके बारे में बातें की गई और इनके द्वारा यह बोला गया कि जो पाणिनि थे अद्भुत मस्तिष्क वाला व्यक्ति था। एक सेकेंड, एक सेकेंड, जो प्रोफेसर है ना जिसके अंडर ये लड़का ने काम किया है, बेसेंजी वार्जिनो जो उनका नाम है, उनके द्वारा यह बोला गया है कि जो भारतीय संस्कृत है ना वो मेरे शिष्य ऋषि जो थे, अर्थात इनका नाम जो, जो इन्होंने यह खोज किया, उनका नाम आप लोग पहले देख लीजिए कि ऋषि, इनका नाम है छात्र भारतीय शोधकर्ता जो है, एक सेकेंड, ये जो पेन है ना, पेन नहीं ले रहा है एक्चुअली, कुछ इशू हो गया है इसके वजह से। देखिए कुछ कुछ इशू हो गया, पेपर थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। भारतीय शोध शास्त्र जो ऋषि राज पो, पोपट नाम इनका है। अब इनका नाम इस तरह रखा गया, पर काम है ना बहुत बेहतर इनका किया गया है, इन्हें याद रखिएगा। और इनके द्वारा क्या किया गया है, जो कैम्ब्रिज के प्रोफेसर है, संस्कृत प्रोफेसर, उनके द्वारा यह बोला गया है कि, कि जो ये छात्र जिन्होंने काम किया है ना, वो असामान्य कार्य किया है, समूची मानव जाति को लाभ होगा और संस्कृत ही नहीं मानव सभ्यता इसका विकास होगा। तो प्रोफेसर जो कैम्ब्रिज के प्रोफेसर है, जो कभी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय के।
Dainik Jagran news analysis है वो हम लोग समाप्त करते हैं, ताकि जो चीज़ें हैं हम लोग कवर करेंगे। चलिए तब तक फिर कल हम लोग नए न्यूज़ के साथ मिलेंगे। धन्यवाद, जय हिंद।